जय हिंद दोस्तों, कल हमने बात की थी जियोमॉर्फिक प्रोसेसेस के बारे में। जियोमॉर्फिक प्रोसेसेस से रिलेटेड हमने कई सारे क्वेश्चंस भी किए थे। हमने बात की थी एंडोजेनेटिक फोर्सेस के बारे में, हमने बात की थी एक्सोजेनेटिक फोर्सेस के बारे में, वो फोर्सेस जो कि अर्थ के इंटीरियर से डेराइव होते हैं और कुछ वो फोर्सेस जो कि अर्थ के बाहर से, एटमॉस्फेयर से अर्थ सरफेस पर लगते हैं, उन फोर्सेस की बात की थी। तो हमने यहां पर एक टॉपिक देखा था diastrophism, that is slow movement. आज हम बात करेंगे कैटास्ट्रोफिज्म के बारे में, which one is the sudden movement. Catastrophism जो कि एकदम से अर्थ सरफेस पर आता है, तो कैटास्ट्रोफिज्म के अंदर क्या होता है उसके बाद हम इस लेक्चर के अंदर करेंगे। कैटास्ट्रोफिज्म के अंदर आता है अर्थक्वेक यानी भूकंप, tsunami, VOLCANISM, VOLCANISM मतलब ज्वालामुखी। तो इन प्रक्रियाओं के बारे में, ये कैसे होती है, धरती पर कैसे आती है और किस तरीके से ये इंपैक्ट करती है, जो आपदा होती है, जो डिजास्टर होता है, वो डिजास्टर इनके थ्रू कैसे जनरेट किया जाता है, उस बारे में हम इस लेक्चर के अंदर डिस्कस करेंगे। यहां पर जो डिजास्टर बनता है उस डिजास्टर को मैनेज करने के लिए भारत सरकार ने 2005 में डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट बनाया था और उसी डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट के तहत नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी बनाई थी, जिसके हेड होते हैं प्राइम मिनिस्टर, जो कि हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी है। उसी के साथ साथ उसी के अंदर बनाई गई थी स्टेट डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी। तो स्टेट डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी भी होती है, नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी भी होती है। अलग अलग जगह से इसका लेजिस्लेशन होता है जो कि इस तरीके के कई डिजास्टर से बचाने के लिए होती है। जो डिजास्टर आते हैं उनको हम रोक तो नहीं सकते, अर्थक्वेक जो आता है उसे रोका तो कभी नहीं जा सकता, बट अर्थक्वेक के आने के बाद किस तरीके से लोगों को वहां से रिहेबिलिटेट किया जा सकता है, वो वहां पर हुए नुकसान की रिकवरी कैसे की जा, जा सकती है, वो काम करता है डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी। इसी के अंदर दो फोर्सेस बनाई गई है, एक NDRF national disaster rehabilitation force, एक बनाई गई है SDRF state disaster rehabilitation force. तो डिजास्टर मैनेजमेंट क्या होता है उसके बारे में तो हम इंडियन ज्योग्राफी के अंदर देखेंगे। आज हम बात करेंगे इन जियोलॉजिकल डिजास्टर के बारे में, वो डिजास्टर जो कि अर्थ के इंटीरियर से ओरिजिनेट होते हैं, वो डिजास्टर जो कि पूरे अर्थ की क्रस्ट को चेंज कर देते हैं, जो तोड़ देते हैं, जो लाइफ और प्रॉपर्टी का अत्यंत नुकसान करते हैं, उन्हीं डिजास्टर की बात करेंगे जिसे हम कैटास्ट्रोफिक इवेंट कहते हैं। तो बात करते हैं इसी में आगे अर्थक्वेक से। अर्थक्वेक को जानने से पहले हम नेचुरल डिजास्टर की डेफिनेशन को देखते हैं। A natural catastrophic is a major adverse event resulting from natural process of the earth. Earth के इंटीरियर में होने वाली कई सारी प्रोसेसेस, जैसे कि कॉन्वेक्शनल करंट्स, जैसे कि सी फ्लोर स्प्रेडिंग थ्योरी के अंदर हमने देखा था, तो उन्हीं चीजों के कारण अर्थ में एम्पल अमाउंट में एनर्जी रिलीज होती है और वही जियोथर्मल एनर्जी जब अर्थ सरफेस पर आती है तो इन्हीं आपदाओं का रूप ले लेती है। इसी तरीके के डिजास्टर हमें अर्थ सरफेस पर देखने को मिलते हैं, जिसे हम earthquake बोलेंगे, tsunami और VOLCANISM। एक एक करके बात करते हैं सभी के बारे में। सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं earthquake को। earthquake क्या होता है? earthquake जिसे हिंदी में हम भूकंप कहते हैं। earthquake मतलब शेकिंग ऑफ द अर्थ। जो अर्थ होता है, अर्थ सरफेस जब वाइब्रेशन करता है, अर्थ के इंटीरियर से जब एनर्जी अर्थ की क्रस्ट पर आती है और कई सारे ट्रेमर्स जनरेट होते हैं, कंपन होने लगती है, धरती हिलने लगती है और उसी वाइब्रेशन के कारण कई सारे नुकसान होते हैं। जैसे कि ये फोटोग्राफ में आप देख रहे हो कि किसी, किस तरीके से बिल्डिंग टूट गई है, इलेक्ट्रिसिटी के पोल जो है वो जर्जर हो चुके हैं। तो earthquake की डेफिनेशन क्या होती है उसे हम पढ़ते हैं। So an earthquake is a shaking of the earth resulting from sudden release of energy in the earth lithosphere that creates seismic waves. अर्थ के इंटीरियर से सडनली एनर्जी रिलीज होती है जो कि अर्थ के लिथोस्फीयर को चेंज कर देती है, उन्हीं को हम बोलते हैं earthquake. और ये जो एनर्जी होती है, इन एनर्जी की हमने बात की थी अर्थ के इंटीरियर के बारे में जानने के लिए भी। जब हम अर्थ के इंटीरियर की स्टडी कर रहे थे तब हमने कुछ सिस्मिक वेव्स देखी थी। सिस्मिक वेव्स जैसे कि कौन कौन सी सिस्मिक वेव देखी थी हमने? पी वेव देखी थी, हमने एस वेव देखी थी। पी वेव मतलब प्राइमरी वेव, एस वेव मतलब सेकेंडरी वेव। तो ये वेव्स क्या होती है, कैसे earthquake आता है, अर्थ के इंटीरियर में कहां से earthquake जनरेट होता है और जनरेट हो जाने के बाद अर्थ के क्रस्ट तक earthquake कैसे आता है, उस बारे में हम यहां पर बात करते हैं। तो ये होता है दोस्तों earthquake का स्ट्रक्चर। ध्यान से देखो, ये है हमारी अर्थ। अर्थ के इंटीरियर में एक पॉइंट होता है जिस पॉइंट से earthquake ओरिजिनेट होता है, उस पॉइंट को हम बोलते हैं फोकस या फिर हाइपोसेंटर। हाइपोसेंटर और फोकस वो पॉइंट होता है जो हिडन पॉइंट होता है। ये याद रखना, हमारी NDA के exam ने क्वेश्चन पूछा है कि अर्थ के इंटीरियर में वो कौन सा पॉइंट होता है जहां से earthquake ओरिजिनेट होता है। So it will be focus या फिर हाइपोसेंटर। और फोकस और हाइपोसेंटर से कुछ वेव्स चलती है जो कि सर्कुलर मैनर में आपको दिखाई दे रही है। These waves are body wave. These waves are body wave. Body wave कौन सी वेव है जो कि अर्थ के इंटीरियर में चल रही है। अभी तक हम अर्थ सरफेस पर नहीं आ रहे, अभी तक हम कहां हैं, अर्थ के अंदर है। तो ये जो वेव है, this one is the body wave. जैसे ही बॉडी वेव सबसे पहली बार, आई रिपीट, जैसे ये बॉडी वेव सबसे पहली बार अर्थ की क्रस्ट को हिट करती है, तो वो पॉइंट जहां पर बॉडी वेव सबसे पहली बार अर्थ की क्रस्ट को हिट करती है, that will be your एपिसेंटर। एपिसेंटर वो पॉइंट होता है जहां पर बॉडी वेव अर्थ की क्रस्ट को सबसे पहली बार हिट करती है, और जैसे ही बॉडी वेव अर्थ की क्रस्ट को सबसे फर्स्ट टाइम में हिट करेगी, फिर वहीं से सरफेस पर सर्कल्स बनने लगेंगे और एनर्जी सरफेस से रिलीज होने लगेगी। तो जो एनर्जी सरफेस से रिलीज होगी, इस एनर्जी को हम बोलेंगे सरफेस वेव। ठीक है, दो टाइप की वेव होती है, एक वेव जो कि अर्थ के इंटीरियर में जनरेट हुई, उसे तो हमने बोल दिया बॉडी वेव, और दूसरी वेव जो कि अर्थ के सरफेस पर जनरेट होती है, उन वेव्स को हम बोलते हैं सरफेस वेव। सरफेस वेव और बॉडी वेव क्या होती है, इनको फर्दर हमने कितने पार्ट में क्लासिफाई किया उसके बारे में देखते हैं। So earthquake waves are divided into two part. एक जो कि अर्थ की इंटीरियर में चलती, अर्थ के बॉडी में चलती, जो मेंटल से जनरेट होती है और अर्थ की क्रस्ट तक आती है, उन वेव्स को हम बोलते हैं body wave. And body waves are of body waves are of two type. P means primary wave, S means secondary wave. P wave जो होती है वो प्राइमरी वेव होती है, जो कि सबसे पहली बार जो सिस्मोग्राफ होता है, जो इंस्ट्रूमेंट होता है जिसके ऊपर earthquake को मेजर किया जाता है, उस पर सबसे पहली बार रिकॉर्ड होती है प्राइमरी वेव। सबसे पहली बार प्राइमरी वेव की कैरेक्टरिस्टिक क्या होती है? That it can pass through solid, liquid and gas. तीनों मीडियम से पास हो जाती है primary wave. Secondary wave can only pass through solid. जो सेकेंडरी वेव होती है सिर्फ और सिर्फ सॉलिड से पास होती है, लिक्विड से पास नहीं होती है। तो ये सेकेंडरी वेव और प्राइमरी वेव होती है जो कि earthquake की होती है। दूसरी वेव, जब ये हमारी अर्थ है, ये वो सेंटर है जहां पर से earthquake ओरिजिनेट हुआ, दैट इज द फोकस या फिर हाइपोसेंटर। यहां से ये बॉडी वेव चली, बॉडी वेव ने सबसे पहली बार जिस पॉइंट को हिट किया, that point is our epicentre. अब एपिसेंटर से जो वेव सरफेस पर चलेगी उन वेव्स को हम बोलते हैं सरफेस वेव्स। तो जो ग्रीन कलर से यहां पर शो हो रही है that is the surface wave. तो सरफेस वेव को फर्दर हम दो पार्ट में क्लासिफाई करते हैं, एक रेलिक एंड सेकंड लव। तो ये जो लव वेव है, love is the most devastating wave. आपको पता होगा, जानते भी होंगे आप इस बारे में, कई लोगों ने अनुभव भी किया होगा। तो लव जो होता है या फिर लव जो वेव होती है वो earthquake की सबसे डिवास्टेटिंग होती है, जो कि जिंदगियां बर्बाद कर देती है। ठीक है, तो ये दोनों सरफेस वेव और वो दोनों बॉडी वेव, ये थी हमारा earthquake का इंटीरियर का स्ट्रक्चर और earthquake की वेव्स। ये इस टाइप की वेव्स होती है। ये होती है प्राइमरी वेव।
This one is your secondary wave. Primary wave जो होती है, अब प्राइमरी वेव को ऐसे ईसीजी के फॉर्म में क्यों दिखाया गया है, यहां पर किस टाइप से दिखा रहा है, तो ये जो आपको जो इंस्ट्रूमेंट दिख रहा है, this one is this seismograph. अब सिस्मोग्राफ के अंदर क्या होता है, ये एक पिलर है छोटा सा जिसके ऊपर एक पेंडुलम टंगा हुआ है। जब earthquake आता है, earthquake आता है तो क्या होता है, अर्थ शेक करती है, अर्थ हिलने लगती है। तो अर्थ की जब शेकिंग होती है तो ये पेंडुलम इधर उधर घूमता है और उसी के साथ साथ ये यहां पर लाइंस ड्रॉ करता है जो कि इंटेंसिटी बताती है earthquake की, कि earthquake कितना ज्यादा पावरफुल है, वो यहां से पता चलता है। और वो जो स्ट्रक्चर बनता है वो इस टाइप का होता है। तो सरफेस वेव जब earthquake सरफेस के ऊपर पहुंच जाता है, जब वो हाईली डिवास्टेटिंग हो जाता है, तो वो हो जाता है हमारी सरफेस वेव। और जो वेव अर्थ के इंटीरियर में रहती है वो होती है हमारी बॉडी वेव। बॉडी वेव भी देख लिया हमने, सरफेस वेव भी देख लिया। सरफेस वेव को दो पार्ट में देखा, बॉडी वेव को दो पार्ट में देखा। ये इनका स्ट्रक्चर होता है, इस स्ट्रक्चर को बनाता है ये सिस्मोग्राफ। ठीक है, नेक्स्ट अब हम बात करते हैं कुछ ऐसे कारणों की जो कि earthquake जनरेट करते हैं। कई सारे कारण होते हैं जिनके कारण earthquake आता है। कुछ नेचुरल रीजंस भी होते हैं जिनको कि हम कम नहीं कर सकते, जिनके लिए हम रिस्पॉन्सिबल भी नहीं है। कुछ एंथ्रोपोजेनिक रीजन भी होते हैं जिसे मानव निर्मित रीजन भी कहा जाता है, या फिर मानव निर्मित कारण जो कि रिस्पॉन्सिबल होते हैं, जिसके लिए हम, हमारे कारण जब earthquake आता है तो हम एक एक करके कई सारे कारणों की बात करते हैं जिनसे earthquake ओरिजिनेट होता है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं वोल्केनिक एक्टिविटी की। वोल्केनो जो होता है, जिसे हम ज्वालामुखी कहते हैं, वो अपने आप में एक आपदा है। तो वो तो आपदा है ही सही, बट जब वो आता है तो साथ में earthquake को भी लेकर आता है। ये लाइन आप देख रहे हो, each volcanism is followed by earthquake. हर ज्वालामुखी के फटने के साथ साथ earthquake के आने की तैयारी हो जाती है। ये क्यों होता है? ये इसलिए होता है क्योंकि जो वोल्केनो होती है वो इस टाइप की होती है। इस वोल्केनो से क्या होता है, लावा इरप्ट आउट होकर बाहर आता है। जब लावा इरप्ट आउट होकर बाहर आएगा तो यहां पर जो स्पेस है वो खाली हो जाएगी। यहां का जो लावा है वो कहां गया? सरफेस पर। तो जैसे लावा सरफेस पर आएगा तो जो खाली जगह है उस खाली जगह पर प्लेट्स मूव करेगी, और जो जब प्लेट मूव करेगी तो प्लेट क्या जनरेट करेगी? प्लेट जनरेट करेगी सिस्मिक एक्टिविटीज। तो इसी के कारण वोल्केनो से earthquake आता है। So it is the first reason. Second, tectonism. Tectonism वाले चैप्टर में हमने बात की थी टेक्टोनिज्म से earthquake कैसे आता है। वो बताने से पहले मेरा एक क्वेश्चन है आप सभी लोगों से कि प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी किसने दी थी, वो तीन साइंटिस्ट के नाम क्या थे और किस ईयर में प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी दी गई थी, वो आपको बताना है कमेंट करके। बट यहां पर देखिए प्लेट टेक्टोनिज्म से कैसे earthquake आता है। प्लेट टेक्टोनिज्म के अंदर हमने तीन बाउंड्रीज पढ़ी थी।
डाइवर्जेंट बाउंड्री जब प्लेट एक दूसरे से दूर दूर जाती है, एक कॉन्वर्जेंट बाउंड्री जब प्लेट एक दूसरे के पास पास आती है, और एक होती है ट्रांसफॉर्म बाउंड्री जब प्लेट सिर्फ और सिर्फ स्लाइड पास होती है। जब प्लेट एक दूसरे से दूर जाती है तब अंदर से लावा निकल के बाहर आता है और उस टाइम पे कई सारी सिस्मिक वेव्स जनरेट होती है। ये वाला पोर्शन हमें या तो रिफ्ट वैली के पास देखने को मिलता है या समंदर के अंदर, जहां पर मिड ओशनिक रिज होती है। क्योंकि मैंने बताया था आपको, जब दो कॉन्टिनेंटल कॉन्टिनेंटल प्लेट एक दूसरे से दूर जाएगी, डाइवर्ज होगी, तो उस डाइवर्जेंट प्लेट पर हमेशा रिफ्ट वैली बनेगी। Example the Great Rift Valley of Africa, example Narmada valley, ये प्लेट के दूर जाने के कारण बनी है। तो यहां पर जनरेट होती है डाइवर्जेंट प्लेट से रिफ्ट वैली, और इन्हीं रिफ्ट वैली के पास छोटे छोटे ट्रेमर्स आते हैं अर्थक्वेक के। ये डाइवर्जेंट के कारण हुआ। एक होता कॉन्वर्जेंट के कारण, जब दो प्लेट आपस में आकर कोलाइड होती है। जब दो कॉन्टिनेंटल कॉन्टिनेंटल प्लेट आपस में आकर कोलाइड होगी तो वहां पर फॉर्मेशन होगा ग्रेट माउंटेन का, वहां पर बड़ी बड़ी फोल्ड माउंटेन बनेगी। बट फोल्ड माउंटेन के बनने के साथ साथ वहीं पर वहां पर कई सारी सिस्मिक एक्टिविटीज होगी उस एरिया के अंदर जहां दो प्लेट आकर कोलाइड कर रही है। क्योंकि इस कोलिजन के कारण यहां पर क्या हो रहा है, जब दो प्लेट आपस में आकर कोलाइड हो रही है तो इतना बड़ा लार्ज लैंडमास जब आपस में आकर कोलाइड होगा तो कोलिजन के कारण क्या होगा, वहां पर ट्रेमर्स जनरेट होंगे और वही ट्रेमर्स फॉर्म ले लेंगे primary, secondary, relic and love wave का, और फिर वहां पर होगा अर्थक्वेक। तो ये कहां पर आता, कॉन्वर्जेंट बाउंड्री या फिर कोलिजन बाउंड्री पर। फिर बात करते हैं हम third transform boundary. Transform boundary में ना तो प्लेट दूर जाती ना प्लेट पास आती है, प्लेट सिर्फ और सिर्फ स्लाइड पास करती है, एक ऊपर नीचे की तरफ मूव करती है। तो यहाँ पे कोई नया लैंडफॉर्म तो नहीं बनता, बट जो एग्जिस्टिंग लैंडफॉर्म है वो या तो ऑल्टर हो जाता है या फिर डिफॉर्म हो जाता है जो पहले से बना है। सपोज करो यहां पर था एक प्लेट्यू, अब जैसे प्लेट दूर जाएगी तो प्लेट्यू का आधा हिस्सा तो इस तरफ आ गया और आधा हिस्सा इस तरफ आ गया। तो जो सैन एंड्रियास फोल्ट है जो कि पैसिफिक ओशन के पास है नॉर्थ अमेरिका के अंदर, वहां पर जो अर्थक्वेक आते हैं वो ट्रांसफॉर्म बाउंड्री के कारण ही आते हैं। उस एरिया के अंदर जो भी अर्थक्वेक आते हैं वो ट्रांसफॉर्म बाउंड्री से आते हैं। तो इसी तरीके से टेक्टोनिज्म एक बहुत बड़ा कारण है भूकंप के आने का। ठीक है, तो टेक्टोनिज्म समझा हमने, वोल्केनिज्म समझा, आगे देखते हैं। नेक्स्ट इज आइसोस्टेसी। ये कॉन्सेप्ट शायद आपने पहले कभी पढ़ा होगा या फिर नहीं पढ़ा होगा, बट पहले आइसोस्टेसी से अर्थक्वेक क्यों आता उससे पहले जानने से हम बात करते हैं आइसोस्टेसी क्या होती है। आइसोस्टेसी बेटा एक बैलेंस की कंडीशन होती है। बैलेंस की कंडीशन मतलब ऐसा कहा जाता है कि जितनी बड़ी माउंटेन अर्थ सरफेस के ऊपर है उतनी बड़ी माउंटेन इस अर्थ के नीचे भी है।
ये आइसोस्टेसी की कंडीशन बोलती है कि अगर कोई माउंटेन है जिसकी हाइट है 8 किलोमीटर, तो इसी के 8 किलोमीटर के वजन को मेंटेन करने के लिए इसी के नीचे एक दूसरी माउंटेन होगी जिसकी हाइट होगी, जिसकी डेप्थ होगी 8 किलोमीटर। तो जितनी अर्थ बाहर की तरफ खुली है उतनी की उतनी अर्थ अंदर भी है। बाहर वाला और अंदर वाला आपस में एक दूसरे के इक्वल है। बट हमने देखा कि अर्थ का जो आउटर सरफेस है, अर्थ का जो सरफेस एरिया है, उस सरफेस एरिया पर चलते हैं एक्सोजेनेटिक एजेंट्स, जैसे कि रिवर, नदियां चलती है, हवा चलती है, बारिश होती है, रेगुलर सनरेज गिरती है। तो क्या होता है, ये वाला जो बाहर का जो पोर्शन है ये होता है इरोड, इरोड होता है, इसकी वेदरिंग होती है। तो इरोजन और वेदरिंग के कारण क्या होता है, इसका जो जियो मटेरियल है ये टूट टूट के नीचे गिर जाता है। जितना भी इसका पार्ट है टूट टूट के जब नीचे गिरेगा तो इसका जो शेप है वो शेप और छोटा हो जाएगा। पहले माउंटेन इतनी बड़ी थी, अब माउंटेन हो गई थोड़ी छोटी। तो जो बैलेंस कंडीशन थी, ये 8 किलोमीटर और ये 8 किलोमीटर, ये हो जाता है यहां पर डिसबैलेंस। वो जहां पर डिसबैलेंस की कंडीशन जनरेट होती अर्थ के अंदर, फिर उस कंडीशन को अगेन बैलेंस करने के लिए अर्थ के इंटीरियर से एक एनर्जी रिलीज होती है जिसे हम सिस्मिक वेव बोलते हैं, और वही सिस्मिक वेव हमारी अर्थ सरफेस पर हमें अर्थक्वेक के फॉर्म में दिखती है। तो ये होता है बैलेंस। इस टाइप से कि इसके अंदर भी अगर यदि एक माउंटेन है जिसका वजन, यहां पर अगर एक माउंटेन है और यहां पर एक माउंटेन है, ये अर्थ के बाहर है और ये अर्थ के अंदर है, दोनों में हमेशा बैलेंस कंडीशन होना चाहिए। अगर बैलेंस डिसबैलेंस हुआ, एक भी पलड़ा अगर भारी हुआ तो दूसरे पलड़े पर अर्थक्वेक आ जाएगा। और अर्थक्वेक या तो अर्थ के इंटीरियर के कारण आए या फिर अर्थ के बाहर के कुछ एक्सोजेनेटिक फोर्सेस के कारण आए, डैमेज वो अर्थ की क्रस्ट को ही करेगा। तो यही से अर्थक्वेक ओरिजिनेट होता है, जिसे हम तीसरा कारण मानते हैं आइसोस्टेसी। डिसबैलेंस की कंडीशन होती है, इस डिसबैलेंस की कंडीशन के कारण अर्थक्वेक आते हैं अर्थ के सरफेस पर। आइसोस्टेसी समझ में आने के बाद, आइसोस्टेसी के बारे में बात करने के बाद आगे हम डिस्कस करते हैं elastic rebound theory. Elastic rebound theory बहुत ज्यादा मानी जाती है अर्थक्वेक के आने के कारण, कि अर्थक्वेक जो आते हैं, अर्थक्वेक के आने के जो कारण होते हैं, उस कारण के एक्सप्लेनेशन के लिए जो सबसे बड़ा फैक्टर माना जाता है वो माना जाता है इलास्टिक रिबाउंड थ्योरी को। आप देख रहे हो यहां पर एक रबर है जो हाथों में खिंची हुई है, बस इसी रबर की तरह होती है हमारी धरती, जिसे दो पार्ट आपस में आकर खींचते हैं। जो हमारी अर्थ की क्रस्ट है वो एकदम टाइटली इलास्टिकली खिंची हुई है, स्ट्रेस है उसके ऊपर। अब जैसे ही ये स्ट्रेस रिलीज होता है तो रिलीज होने के कारण क्या होता है, अर्थक्वेक जनरेट होते हैं। जब ये स्ट्रेस, ये इसने यहां पकड़ के रखा, इसने यहां पकड़ के रखा, अब जैसे ये स्ट्रेस होगा रिलीज, या फिर जैसे ही ये रबर टूटेगी तो टूटने के कारण क्या होता है, earthquake जनरेट होते हैं, जिसे इलास्टिक रीबाउंड थ्योरी भी कहा जाता है। क्या होता है कि अर्थ की जो क्रस्ट है वो खिंची हुई है, उसको टाइटली पकड़ के रखा हुआ है, तो टाइटली पकड़ के रखे रखने के कारण एकदम से वहां पर फ्रैक्चर आ जाते हैं। वो जैसे एनर्जी रिलीज होती है तो एनर्जी अर्थ सरफेस पर आती है सिस्मिक वेव्स के फॉर्म में। इलास्टिक रिबाउंड थ्योरी के बाद नेक्स्ट आता है एंथ्रोपोजेनिक फैक्टर। एंथ्रोपोजेनिक फैक्टर वो फैक्टर है जो हम जनरेट करते हैं, मानव निर्मित कारण, हमारे कारण जनरेट हुए earthquake भी होते हैं जिन्हें हम एंथ्रोपोजेनिक earthquake कहते हैं। तो उसके अंदर क्या आता है, पहला आता है रिजर्वायर इंड्यूस्ड earthquake, कि एक ऐसा डैम बना दिया, इतना बड़ा डैम बना दिया कि डैम के कारण यहां पर एक रिवर है, इस रिवर का नाम है कोयना, एग्जाम्पल के थ्रू बता रहा हूं, एक रिवर है जिसका नाम है कोयना। कोयना रिवर जो है ये महाराष्ट्र के अंदर बहती है, सातारा के पास। तो यहां पर क्या हुआ, इस रिवर के ऊपर बनाया एक डैम, और इस डैम के कारण क्या हुआ कि पानी पीछे की तरफ एक्यूमुलेट होने लगा। ये पा, पानी पीछे की तरफ एक्यूमुलेट होने लगा, आगे जो स्ट्रीम थी हो गई पतली। अब जब ये वाटर पीछे की तरफ एक्यूमुलेट होने लगा तो ये सारा का सारा जो वाटर है ये हाइड्रोलिक प्रेशर एग्जर्ट कर रहा है यहां की अर्थ के ऊपर, यहां की अर्थ की जो क्रस्ट है इस क्रस्ट के ऊपर ये हाइड्रोलिक प्रेशर एग्जर्ट कर रहा, और उसी हाइड्रोलिक प्रेशर के कारण क्या होता, जो आइसोस्टेसी की कंडीशन है, जो बैलेंस है प्लेन के बीच में, वो हो जाता है डिसबैलेंस। आप खुद सोचो इस एरिया के ऊपर जब मैं नीचे पर बल लगाऊंगा, दम लगाऊंगा, तो क्या होगा, धीरे से एक दूसरा फोर्स भी ऊपर की तरफ जनरेट होगा। तो यहां पर इस हाइड्रोलिक प्रेशर के कारण, इस बड़े से रिजर्वायर के कारण यहां पर earthquake जनरेट होता है। और इसी तरीके का earthquake सातारा के अंदर आया था, कोयना रिवर पर बंधे हुए बांध के कारण। ठीक है, तो ये होता है एंथ्रोपोजेनिक के अंदर रिजर्वायर इंड्यूस्ड earthquake, जिसे हम हाइड्रोलिक earthquake भी बोलते हैं। इसके बाद हम यहां पर बात करते हैं एक्सप्लोजन के बारे में। कई बार क्या होता है, न्यूक्लियर टेस्ट किए जाते हैं। देश में कई सारी ऐसी जगह है जहां पर न्यूक्लियर का टेस्ट किया जाता है। न्यूक्लियर के टेस्ट के दौरान जब एम्पल अमाउंट में एनर्जी जनरेट होती है तो एनर्जी एकदम से अर्थ को हिला देती है, झंझोर करके रख देती है। तो जैसे ही वो एनर्जी अर्थ को हिलाती है तो क्या होता है, अर्थ के इंटीरियर जो चुप बैठे सेल्स हैं वो एक्टिव हो जाते हैं, और एक्टिव होने के कारण सडनली earthquake आ जाता है। तो एक तो जब ये इतने बड़े बड़े डैम बना देते हैं तो इनके पीछे जो इकट्ठा पानी है वो धरती के ऊपर प्रेशर डालता है, कंडीशन डिसबैलेंस हो जाती है, और यहां पर आता है earthquake. पहला एंथ्रोपोजेनिक फैक्टर, दूसरा एंथ्रोपोजेनिक फैक्टर एक्सप्लोजन। जब हम एक्सप्लोजन करते हैं, जब हम माइनिंग करते हैं, तो एक्सप्लोजन और माइनिंग के दौरान क्या होता है, सडनली हम अर्थ को शेक कर देते हैं, और जैसे अर्थ पर शेक होता है उसी के कारण earthquake जनरेट हो जाता है।
अब हम बात करते हैं अर्थक्वेक के डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में, कहां कहां पर अर्थक्वेक्स आते हैं पूरे वर्ल्ड के अंदर। तो ये है हमारे वर्ल्ड का नक्शा जिसके अंदर अलग अलग जगह पर अर्थक्वेक आते हैं। इसमें सबसे बड़ा पार्ट है जहां पर अर्थक्वेक आते हैं, this one is your Pacific ring of fire, this region, यहां पर अर्थक्वेक आते हैं। इस पैसिफिक रिंग ऑफ फायर या फिर इस पैसिफिक ओशन वाले रीजन के अंदर अर्थक्वेक क्यों आते हैं? इस पैसिफिक ओशन वाले रीजन के अंदर अर्थक्वेक आने का सबसे बड़ा कारण है टेक्टोनिज्म, जो हमने दूसरा रीजन पढ़ा अभी अर्थक्वेक का। यहां पर सबसे बड़ी प्लेट है पैसिफिक प्लेट। ये पैसिफिक प्लेट जब मूव करती है तो ये कई सारी प्लेट से टकराती है। इधर South American plate, North American plate, Nazca plate, Juan de Fuca plate, तो इस टाइप से कई सारी जब प्लेट से टकराती है, जो नाज़का प्लेट यहां पर मेंशन है, मैंने ऊपर बता दिया, नाज़का प्लेट, इन टाइप की जब कई सारी प्लेट से टकराती है तो आप खुद सोचो इतनी बड़ी एक प्लेट और छोटे छोटे टुकड़ों से जब वो टकराएगी तो वो टुकड़े काफी बड़े हैं, वो जो माइनर प्लेट्स है वो सफिशियंट है कि अर्थ के अंदर एनर्जी जनरेट कर दे, अर्थ के क्रस्ट के ऊपर एनर्जी जनरेट कर दे, सिस्मिक वेव्स जनरेट कर दे। इसलिए इस रीजन के अंदर कई सारे अर्थक्वेक्स आते हैं क्योंकि ये टेक्टोनिकली बहुत ज्यादा एक्टिव जोन है। अगर हम बात करें ना प्लेट्स के मूवमेंट के बारे में, तो जो इंडियन प्लेट है एक साल के अंदर दो से ढाई सेंटीमीटर मूव करती है बस। जो इंडियन प्लेट है ना, जिसके जो यूरेशिया से टकराई और जिससे हिमालय बना, वो प्लेट एक साल में सिर्फ और सिर्फ ढाई सेंटीमीटर आगे बढ़ती है। वही पैसिफिक प्लेट की बात करें तो पैसिफिक प्लेट का जो पेस है वो है नाइन सेंटीमीटर इन वन ईयर। एक साल के अंदर नौ सेंटीमीटर वो मूव करती है। जब वो नाइन सेंटीमीटर मूव करती है तो उसके सराउंडिंग में जितनी भी छोटी छोटी प्लेट्स है वो सब प्लेट्स के कॉन्टेक्ट में है और सारी प्लेट्स हिलेगी, और जब प्लेट्स में सडन मूवमेंट आएगा तो मूवमेंट यहां पर नाम ले लेगा भूकंप का। उसके बाद दूसरे हम बात करें कॉन्टिनेंटल बेल्ट। कॉन्टिनेंटल बेल्ट जो होता है वो होता है ये वाला रीजन, हिमालय से लेकर के तो मेडिटेरेनियन सी तक। हिमालय जो है, हिमालय के ऊपर अर्थक्वेक क्यों आते हैं? हिमालय अगर इंडिया की बात करें, अब सारे वर्ल्ड को हटा दे हम सिर्फ इंडिया की बात करें तो इंडिया के सबसे ज्यादा अर्थक्वेक प्रोन एरिया के अंदर आता है हिमालय। क्यों आता है? बिकॉज हिमालय कोलिजन बाउंड्री पर बना हुआ है इंडियन प्लेट और यूरेशियन प्लेट की। तो इंडियन प्लेट और यूरेशियन प्लेट की बाउंड्री पर बना हुआ हिमालय, इंडियन प्लेट आज भी नॉर्थ ईस्टवर्ड मूवमेंट कर रही है, तो उस मूवमेंट के कारण ट्रेमर्स जनरेट होते हैं जो कि अर्थक्वेक का रोल ले लेते हैं। तो कई बार आपने देखा होगा हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, उसके बाद है तो नेपाल, भूटान, सिक्किम, इन एरिया के अंदर अर्थक्वेक आते हैं क्योंकि ये हिमालय जो है उसकी लाइन पर बने हुए, तो इसलिए ये होता है मिड कॉन्टिनेंटल बेल्ट। पहला था पैसिफिक रिंग ऑफ फायर, ये भी टेक्टोनिज्म के कारण होता है। दूसरा मिड कॉन्टिनेंटल बेल्ट, और तीसरा होता है अटलांटिक रिज। अटलांटिक रिज ये वाला पोर्शन, यहां पर अपने अटलांटिक रिज की बात की थी, जब हमने डाइवर्जेंट प्लेट बाउंड्री देखा था, जब दो प्लेट आपस में एक दूसरे से दूर कैसे जाती है, जब हमने डाइवर्जेंट की बात की थी तो डाइवर्जेंट के अंदर हमने जब ओशन के अंदर डाइवर्जेंट होता है तो उसे हम क्या बोलते हैं, मिड ओशनिक रिज। और जब कॉन्टिनेंट के ऊपर डाइवर्जेंट होता है तो उसे हम बोलते हैं रिफ्ट वैली। तो जब समंदर के अंदर डाइवर्जेंट होता है, जब प्लेट एक दूसरे से दूर जाती है, तो दूर जाने के कारण क्या होता है, earthquake जनरेट होते हैं। तो यहां पर earthquake आते हैं इस वाले रीजन के अंदर, जिसे हम अटलांटिक रिज भी बोलते हैं। हमने बात की थी, एक मिनट के लिए देखो, हमने यहां पर देखा था ना, प्लेट के डाइवर्ज होने के कारण भी earthquake आते हैं। वो प्लेट कौन कौन से डाइवर्ज हो रही, अटलांटिक प्लेट डाइवर्ज हो रही एकदम बीच से, तो इसलिए earthquake ओरिजिनेट होते हैं। कॉन्वर्जेंट के कारण कहां पर earthquake आ रहे हैं, कॉन्वर्जेंट के कारण earthquake आ रहे हैं हिमालय रीजन के अंदर। और ट्रांसफॉर्म जो है, जो पैसिफिक प्लेट है दूसरी प्लेट के साथ ट्रांसफॉर्म मूवमेंट बना रही, उस मूवमेंट के कारण earthquake आते हैं, तो वो हो जाएंगे हमारे पैसिफिक रिंग ऑफ फायर या फिर सरकम पैसिफिक बेल्ट के अंदर। तो ये तीन ऐसे एरिया होते हैं जहां पर earthquake काफी ज्यादा आते हैं। इसके बाद ये जो हमारी कंट्री है इंडिया, इस इंडिया के अंदर भी earthquake आता है। उस कौन कौन से एरिया के अंदर earthquake आता है वो हमने यहां पर जोन से मेंशन कर, मेंशन करके रखा हुआ है। जो रेड कलर से प्लॉट है जो एरिया, ये area, this one is your zone number four. ये चौथा जोन है जहां पर सबसे ज्यादा earthquake आते हैं। अब इसमें से देखो सारे रीजन कौन से, हिमालय वाले रीजन है। मैंने बोला था कि जहां इंडियन प्लेट कोलाइड हो रही यूरेशियन प्लेट से, उस वाले रीजन पर earthquake आते हैं। दूसरा रीजन है हमारा रण ऑफ कच्छ वाला रीजन। रण ऑफ कच्छ का जो रीजन है ना, वो जंक्शन पर बसा हुआ है। रण ऑफ कच्छ का कुछ पार्ट टूटकर समुद्र में गिर चुका था पहले, जो वेस्टर्न घाट का कुछ पार्ट है वो नीचे जा चुका है, तो रण ऑफ कच्छ खुद समंदर से निकल के बाहर आया है, उसकी अप वार्पिंग हुई है। जो हमने एपी ओरोजेनिक फोर्सेस के अंदर दो पार्ट देखे थे, एक डाउन वार्पिंग एक अप वार्पिंग। तो डाउन वार्पिंग हुई है वेस्टर्न घाट के वेस्टर्न साइड की, और अप वार्पिंग हुई है इस वाले पार्ट की। तो ये वाला पार्ट भी टेक्टोनिकली एक्टिव है, इसलिए यहां पर earthquake आते हैं। फिर दूसरा जो मतलब जो तीसरा जोन है, ये था फोर्थ वन। फिर इसके बाद है तो जो तीसरा जोन है जो कि यहां पर ऑरेंज कलर से दिखा रखा है, यहां पर भी earthquake आते हैं, बट यहां पर आने वाले earthquake का जो मैग्नीट्यूड होता है वो मैग्नीट्यूड रेड कलर से शो किए हुए earthquake के कंपेयर में कम होता है। फिर इसके बाद थर्ड जो होता है वो येलो वाला रीजन होता है, जिसे हम सेकंड जोन भी बोलते हैं। सेकंड जोन के अंदर earthquake और कम आते हैं, जिसमें पता ही नहीं चलता। फिर जो ब्लू कलर वाला रीजन है, ब्लू कलर वाले रीजन में तो ऐसा तो थोड़े बहुत पंखे हिलते हैं। जब हमें पता होता है, कोई बात करते हैं कि earthquake आया था, किसी को पता होता है, किसी को नहीं पता होता है, कोई नींद में रहते, कोई कुछ काम करते, तो जो ऑब्जर्व करते हैं, जो माइन्यूटली ऑब्जर्व करते हैं, उनको पता चलता है कि यहाँ पे कुछ पंखे हिले या फिर थोड़ी सी आपका मार्कर गिर गया, टेबल हिल गई, तो इस टाइप से earthquake आता है। बट earthquake आते वक्त जो सिस्मिक वेव्स निकलती है, उन वेव्स का अंदाजा हमसे ज्यादा जानवरों को हो जाता है। कई सारे यूट्यूब पर वीडियो डले हुए हैं, आप लोग जाकर चेक करना कि कई सारे जो जानवर है earthquake के आने से पहले ही सचेत हो जाते हैं, सचेत हो जाते हो, वो मूवमेंट करना स्टार्ट कर देते हैं, एंजाइटी शो करते हैं। वही हमें पता नहीं चलता क्योंकि उनके अंदर कुदरत ने कुछ ऐसी चीजें डाल रखी जिनसे उनको पहले ही पता चल जाता है कि earthquake आने वाला है। तो हमारे देश के अंदर, भारत के अंदर, इन एरियाओं के अंदर, इन एरियाज के अंदर earthquake आता है। और इससे पहले हमने बात कर ली वर्ल्ड के अंदर कि वर्ल्ड के अंदर कहां earthquake आता है और उसी वर्ल्ड के अंदर इंडिया में कहां earthquake आता है। तो दोनों की हमने यहां पर बात की। अब हम बात करते हैं वोल्केनो के बारे में। वोल्केनो ज्वालामुखी, ज्वालामुखी को देखते हैं, ज्वालामुखी क्या होता है और ज्वालामुखी से कैसे earthquake, ज्वालामुखी कैसे अर्थ पर इवोल्व होता है। ज्वालामुखी या फिर वोल्केनो, वोल्केनो और volcanism दो अलग अलग वर्ड्स है बेटा, इन्हें याद रखना हमेशा, कभी कंफ्यूज मत होना। वोल्केनो जो होता है वो एक लैंडफॉर्म होता है, एक पर्वत होता है जिसे ज्वालामुखी कहते हैं। और volcanism एक प्रोसेस है जिस प्रोसेस के अंदर अर्थ के इंटीरियर से निकलकर लावा बाहर आएगा, सॉलिडिफाई होगा और सॉलिडिफाई हो जाने के बाद एक नए लैंडफॉर्म का फॉर्मेशन करेगा। तो अर्थ के इंटीरियर से निकलकर लावा बाहर आया, बाहर आने के बाद सॉलिडिफाई हुआ और सॉलिडिफाई होने के बाद जब एक नए लैंडफॉर्म का फॉर्मेशन करता है, इस सारी प्रोसेस को मिलाकर हम बोलते हैं volcanism. और वोल्केनो जो है वो सिर्फ एक स्ट्रक्चर है जो हमें यहां पर दिखाई दे रहा। वोल्केनो जो है वो सिर्फ और सिर्फ एक माउंटेन है। तो volcano is a mountain and volcanism is a process. तो वोल्केनो क्या बोलती है उसके बारे में देखते हैं। A volcano is a vent. Vent मतलब वो ये पाइप, जिस पाइप से ज्वाला बाहर निकल के आता है ना, जिस पाइप से लावा बाहर आता है, जिसे ग्लोविंग एवलांच भी कहते हैं। लावा जो बाहर आता है इसे ग्लोविंग एवेलांच भी कहा जाता है। इसी के साथ इसे लाहर भी बोलते हैं। तो जो लावा अर्थ के इंटीरियर से बाहर आता है, वो जिस मीडियम से बाहर आता है, जिस पाइप से बाहर आता है, उस पाइप को हम बोलते हैं वेंट। तो a volcano is a vent और ओपनिंग यूजुअली सर्कुलर और नियरली सर्कुलर। ऐसा जरूरी नहीं है कि जो वोल्केनो का माउथ माउथ हो, जो उसका मुंह हो, वो हमेशा एक गोल हो। कभी कभी वोल्केनो स्ट्रेट भी होते, पूरे खुले हुए। उस टाइप के इरप्शन को हम क्या बोलते हैं आगे स्लाइड्स में देखेंगे। बट इस टाइप से वोल्केनो जब ओरिजिनेट होता है तो या तो सर्कुलर रीजन से ओरिजिनेट होता है या फिर नियरली सर्कुलर रीजन से होता है, जिसके अंदर से कई सारी गैसेस, वाटर और लिक्विड लावा और फ्रेगमेंटेड पार्टिकल्स निकल के बाहर आते हैं। मतलब वोल्केनो एक इस तरीके का पहाड़ है जिस पहाड़ के अंदर से कई सारे magmatic, I am not talking about magnetic, I am talking about magmatic, magmatic जो कि मैग्मा वर्ड से मिलकर बना हुआ है। तो कई सारे मैग्मेटिक जो चीजें होती है वो बाहर निकल कर आती है, कई सारे फ्रेगमेंटेड पार्टिकल्स निकल के आते हैं इस वेंट के थ्रू, और इस पूरी प्रोसेस को हम बोलते हैं वोल्केनिज्म। तो वोल्केनिज्म समझ में आया? वोल्केनिज्म इज ए प्रोसेस और volcano is a landform through which vent से कई सारे मैग्मेटिक मटेरियल, कई सारी गैसेस, वाटर वेपर निकल के बाहर आती है। So it is the volcanism. Volcano से कौन-कौन से मटेरियल निकल के बाहर आते हैं, इन मटेरियल की बात करते हैं। हमारी एग्जाम इन पॉइंट्स के ऊपर ज्यादा फोकस करता है। तो वोल्केनो के अंदर से जो जो मटेरियल निकल के आते हैं उसकी बात करते हैं। फर्स्ट वोल्केनिक गैसेस, वोल्केनो के अंदर से निकलने वाली गैसेस, वोल्केनिक गैसेस की बात करते हैं। तो वोल्केनिक गैसेस में वोल्केनो से निकलती है carbon dioxide CO2, sulphur dioxide SO2 and carbon monoxide. इसके अलावा भी कई सारी गैसेस निकलती है, बट ये गैसेस ऐसी है जो कि मेजरली वोल्केनो के इंटीरियर से निकलती है। फिर इसके बाद आती है वोल्केनिक डस्ट। जो वोल्केनिक डस्ट होती है उन डस्ट पार्टिकल्स की डायमीटर होती है zero point zero zero, zero point zero five M M तक। 0.05 mm की डायमीटर के साथ वोल्केनिक डस्ट निकलती है। वोल्केनिक एश जो होती है, जो राख निकलती है वोल्केनो के अंदर से, उसकी साइज होती है 0.05 mm टू 0.05 mm, 0.5 mm मतलब 0.05 से लेकर तो 0.5 mm तक निकलता है। फिर इसके बाद आता है वोल्केनिक कोर एश। इसके अंदर पार्टिकल्स थोड़े से और बड़े होते हैं, जिसकी जो डायमीटर होता है वो होता है 0.5 टू 4 mm। 4 mm के बाद आते हैं लापिली। लापिली जो होते हैं वो छोटे-छोटे पत्थर होते हैं जो डायरेक्ट आपने ओले गिरते हुए देखे होंगे। ओले गिरते हैं ना, जो गोल गोल जो आइस के क्यूब्स गिरते हैं आसमान से, उसी टाइप के लापिली होते हैं जो कि वोल्केनो के अंदर से निकल के बाहर आते हैं। वे तेजी से निकल के जाते हैं, बंदूक की गोलियों की तरह निकल निकल के आते हैं। जानवर जो बंधे रहते हैं ना पास में, उनके पेट तोड़ देते हैं, इतनी स्पीड से निकल के आते हैं लापिली। लापिली के बाद आता कॉन्ग्लोमेरेट। कॉन्ग्लोमेरेट की जो डायमीटर है वो होती है 32 mm, जो कि इनसे भी बड़े होते हैं। तो इस टाइप से वोल्केनो के अंदर से चीजें निकल के आती है। सबसे पहले क्या निकलती है जो सबसे ज्यादा हाइट पर जाती है वो है गैसेस। क्यों जाती है गैसेस सबसे ऊपर? क्योंकि गैस के अंदर वेट कंपैरेटिवली कम है, तो तेजी से ऊंचाई तक जाती है, काफी ऊपर तक। जब वोल्केनिक इरप्शन होता है, जब लावा आउटपोर होता है, तो तेजी से जो चीजें निकल कर जाती है वो है गैसेस। फिर उसके बाद है तो dust, ash, core ash, lapilli and agglomerate. तो ये वो पार्टिकल है जो वोल्केनो से निकलते हैं। अब यहां पर बात करते हैं बेसिक लावा और एसिडिक लावा। जो लावा होता है, जो कॉन्ग्लोमेरेट हमने देखे, इन कॉन्ग्लोमेरेट के बाद जो चीजें जो सबसे ज्यादा निकल के आती है उसे हम बोलते हैं लावा।
लावा या फिर ग्लोइंग एवेलांच या फिर लाहर जो समंदर, जो ज्वालामुखी के अंदर से निकल के आती है। तो इसके बारे में बात करने से पहले एसिडिक और बेसिक लावा क्या होता है उससे पहले ये जानते हैं कि वोल्केनो इरप्ट क्यों होता है, क्यों वोल्केनो से इतना सारा पार्टिकल बाहर आता है, क्या हो अगर यदि वोल्केनो से पार्टिकल बाहर ना आए, वोल्केनो ना हो धरती के ऊपर। देखो वोल्केनो डिजास्ट्रस होती है, नो डाउट। वोल्केनो जो होता है वो कैटास्ट्रोफिक इवेंट होता है जो किसी को पसंद नहीं होता, बट उसके कई सारे पॉजिटिव इंपैक्ट्स भी है। वोल्केनो जो होता है उसका होना काफी ज्यादा जरूरी है, क्योंकि हमारी जो अर्थ है, हमारी अर्थ के इंटीरियर में कई सारे रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स हैं। ये जो अर्थ है, इस अर्थ के इंटीरियर में कई सारे रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स हैं। ये रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स जब आपस में रिएक्शन करते हैं तो उस रिएक्शन के कारण एम्पल अमाउंट में जियोथर्मल एनर्जी जनरेट करते हैं, और वो जियोथर्मल एनर्जी ट्राई करती है बाहर निकलने के लिए। वो जियोथर्मल एनर्जी मूव करती है, वो अर्थ के एटमॉस्फेयर के कांटेक्ट में आना चाहती है, अर्थ के इंटीरियर से निकलना चाहती है। तो वो जियोथर्मल एनर्जी जब बाहर आती है तो वो वोल्केनो का फॉर्म ले लेती है, और या फिर वोल्केनो से निकलने वाले लावा के फॉर्म में वो बाहर आती है। और अगर यदि VOLCANISM नहीं होगा तो क्या होगा, ये जियोथर्मल जो एनर्जी जो है, जो अर्थ के इंटीरियर में है, ये जियोथर्मल एनर्जी प्रोड्यूस होती रहेगी, लावा बनता रहेगा, और लावा बनने के बाद क्या होगा, एकदमली ब्लास्ट, अर्थ जो है वो टूट जाएगी, पूरी खत्म हो जाएगी। क्यों? क्योंकि वो एनर्जी तो जनरेट हो रही है ना। तो इसी अर्थ को फूटने से रोकने के लिए, इसी गैस के ऊपर रखे हुए कुकर को फूटने से रोकने के लिए सीटी बजती है, जिसे हम वोल्केनो कहते हैं। इसी के कारण वोल्केनिक पार्टिकल्स बाहर आते हैं, जो कि अर्थ के इंटीरियर में जनरेट होने वाले एम्पल अमाउंट के टेम्परेचर को मैनेज करते हैं, और उसी मैनेजिंग के कारण VOLCANISM होता है। और वोल्केनो से जो लावा निकल के बाहर आता है, उस लावा को हम दो पार्ट में क्लासिफाई करते हैं, एसिडिक लावा और बेसिक लावा। बेसिक लावा वो लावा होता है जिसके अंदर बेसाल्ट का कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा होता है, वहीं एसिडिक लावा वो लावा होता है जो एंडेसाइट से मिलकर बना होता है। एंडेसाइट और बेसाल्ट क्या होता है उसके बारे में यहां जानते हैं, क्योंकि ये लंबे समय तक हमारे साथ चलेंगे, एंडेसाइट और बेसाल्ट। तो ये क्या होता है उसके बारे में यहां देखते हैं। बेसिक लावा जो होता है, बेसिक लावा की सबसे पहली प्रॉपर्टी है कि ये फ्लूइड होता है नेचर के अंदर, और वहीं एसिडिक लावा जो होता है वो होता है लेस फ्लूइड। ये दोनों बहुत बड़ी बड़ी बातें हैं, फ्लूइड होना और लेस फ्लूइड होना। क्यों? क्योंकि अगर वोल्केनो के अंदर से लावा निकल के बाहर आया, वो बाहर आया और लावा अगर यदि हाईली फ्लूइड है, जैसे कि बेसिक लावा है जिसके अंदर बेसाल्ट का कंसंट्रेशन ज्यादा है, तो निकलते से ही वो फैल जाएगा।
और इससे जो लैंडफॉर्म बनेगा वो बनेगा प्लेट्यू या फिर प्लेटो। किससे बनेगा? इस बेसिक लावा से, जो कि अर्थ के इंटीरियर से ओरिजिनेट हो रहा है, अपनी फ्लूइडिटी ज्यादा होने के कारण फटाक से फैल हो जाता है। वहीं जो एसिडिक लावा होता है, जो एंडेसाइटिक लावा होता है, वो निकल के आता है बाहर। और जब वो निकल के आता है तो निकलते से ही ये जम जाता है, फर्दर फ्लूइड नहीं करता, ये विस्कस होता है, ये गाढ़ा होता है, तो इसके कारण क्या होता है, ये जम जाता है। तो या इससे जो लावा निकलता उस लावा से बनते माउंटेन्स, वोल्केनिक माउंटेन, जो कि हर बार इरप्शन के कारण अपनी हाइट गेन करते जाते हैं, जिसे हम ट्रेप भी कहते हैं। इस पॉइंट को जो एक लेयर बन रही है ना, layer one, layer two, layer three, इसे ट्रेप भी कहा जाता है। क्यों कहते हैं इसे ट्रेप? इसे ट्रेप इसलिए कहते हैं क्योंकि जब सबसे पहली बार इरप्शन हुआ था, तो इरप्शन होने के बाद जब लावा ठंडा हुआ, जब वहां पर बारिश हुई, तो कई सारे पेड़ पौधे उग गए, कई सारे छोटे छोटे जानवर आ गए, टर्माइट्स आ गए, उसके बाद है तो चूहे आ गए, रोडेंट्स, और ये जब यहां पर आए तो इनके आने के साथ साथ जब दूसरी बार लावा इरप्ट आउट हुआ तो ये सब क्या हो गए, ट्रेप, इसके अंदर दब गए। तो ये बोला जाता है trap, first trap, second trap, third trap. तो ये जो एंडेसाइटिक लावा होता है ये तेजी से निकलता बाहर, ये बढ़ता जाता, बढ़ता जाता, बढ़ता जाता, और ये इस लावा से जो लैंडफॉर्म बनते हैं वो लैंडफॉर्म हमेशा हाइट गेन करते रहते हैं। Example Mount Cotopaxi, Ojos del Salado, इस टाइप के जो लैंडफॉर्म होते हैं, इस टाइप के जो वोल्केनिक लैंडफॉर्म होते हैं, ये वोल्केनिक लैंडफॉर्म बनते हैं एसिडिक लावा से। वहीं बेसिक लावा से दक्कन का पठार, द डेक्कन प्लेट्यू, जो कि महाराष्ट्र के रीजन में, महाराष्ट्र में है, जो कि उत्तरी कर्नाटका में है, जो कि दक्षिणी मध्य प्रदेश में है, जो दक्षिण पूर्वी का जो इलाका है गुजरात का, उस एरिया के अंदर फैला हुआ है, वो है हमारा डेक्कन का प्लेट्यू। तो डेक्कन का प्लेट्यू किससे बना? बेसाल्टिक इरप्शन से। और जो माउंटेन ने हाइट गेन की, जो ऊपर बढ़ रहे, वो किसके कारण बने? एसिडिक लावा से या फिर एंडेसाइटिक लावा से। तो पहला point highly fluid less fluid. दूसरा point highly less viscous high viscous. Viscous मतलब गाढ़ापन, तो ये गाढ़ा कम है तभी तो दूर तक फैलता है, तभी तो यहां पर शील्ड बनती है, जिसे लावा शील्ड बोली जाती है, जो कैप्टन अमेरिका की भी है। इस टाइप की शील्ड क्यों बनती है? क्योंकि ये विस्कस कम होता है तो ये फैलता ज्यादा है, और यही इसकी विस्कोसिटी ज्यादा होती है तो ये फैलता कम है, तो कोई शील्ड वील्ड तो नहीं बनती यहां पर, यहां पर बनता है माउंटेन। फिर इसके बाद आता है, ये होता कलर में डार्क, समंदर के अंदर से निकलता कई बार बेसाल्टिक लावा। तो जो मिड ओशनिक रिज होती है, मिड ओशनिक रिज के बाहर जो लावा निकलता है that is the basaltic lava. जो ठंडा होकर जो रॉक बनाता है उन्हें हम ओशनिक रॉक भी कहते हैं या फिर ओशनिक क्रस्ट भी कहते हैं। और जब बेसाल्टिक लावा सरफेस पर निकल आता है तब भी बनाता है बेसाल्टिक प्लेट्यू। और उस बेसाल्टिक प्लेट्यूज को इरोड करने के बाद उससे जो मिट्टी बनती है वो होती है काली मिट्टी।
जहां पर बेसाल्ट है वहां पर कलर डार्क है, और कलर डार्क है उस डार्क कलर का रीजन है ब्लैक सोइल। तो आपसे डायरेक्टली हमारी एग्जाम के अंदर क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि बेसिक लावा से कौन सी सोइल बनती है। तो बेसिक लावा का कलर है डार्क और इस डार्क कलर से बनती है ब्लैक सोइल। और यही नहीं कि यहीं पर क्वेश्चन खत्म हो जाए, क्वेश्चन ये भी हो सकता है कि ब्लैक सोइल जो है वो देश के कौन से रीजन के अंदर मिलती है। तो आपको याद होना चाहिए डेक्कन प्लेट्यू कहां है। इससे और भी क्वेश्चन बन सकते हैं कि जो ब्लैक सोइल है वो किस चीज के लिए फेमस है। तो ब्लैक सोइल है जिसे रेगर सोइल भी कहा जाता है या फिर tropical chernozem is famous for the cotton cultivation. जो कॉटन होता है, जो कपास की खेती होती है, वो महाराष्ट्र के अंदर ज्यादा होती है। मध्य प्रदेश में भी एक भाग है जिसे निमाड़ कहा जाता है, जो मध्य प्रदेश के दक्षिण में बसे हुए दो एरिया है जिसका नाम है खंडवा और खरगोन, उनको मिलकर निमाड़ वाला रीजन बना हुआ है। तो उस निमाड़ के अंदर भी कपास की खेती होती है। क्यों? क्योंकि इस रीजन के अंदर फैला हुआ है आपका डेक्कन का प्लेट्यू। यहां पर है डेक्कन का प्लेट्यू, ठीक है। तो यहां पर मध्य प्रदेश का कुछ भाग है, महाराष्ट्र लगभग सारा, गुजरात का दक्षिणी भाग है, कर्नाटक का उत्तर पश्चिम भाग है। तो ये पूरा पार्ट जो है ये डेक्कन के अंदर आता है, जो कि एक बेसाल्टिक इरप्शन हुआ था। इसके बाद इसकी तीसरी important property that it is rich in magnesium. इसके अंदर मैग्नीशियम ज्यादा होता है और इसके अंदर ज्यादा होता है सिलिकॉन। सिलिकॉन किसके अंदर ज्यादा होता है? एसिडिक लावा के अंदर। और जो बेसिक लावा या फिर बेसाल्टिक लावा है उसके अंदर ज्यादा होता है हमारा ये मैग्नीशियम। फिर जो बेसिक लावा होता है, बेसिक लावा के अंदर सिलिकॉन का जो कंसंट्रेशन जो इसमें ज्यादा है वो इसमें होता है कम। बेसिक लावा की दूसरी जो सबसे ज्यादा प्रॉपर्टी है, सबसे बड़ी प्रॉपर्टी वो है हॉटेस्ट, थाउजेंड डिग्री सेंटीग्रेड के साथ निकल के बाहर आता है ये, this one the basic lava. जब समुद्र के अंदर से निकलता है, आप समझ सकते हो समुद्र जो है ठंडा है, समुद्र के अंदर एक ज्वालामुखी है, वो ज्वालामुखी के अंदर इतनी ताकत है कि उस ठंडे समुद्र के अंदर भी अपना लावा बाहर निकाल के फेंक दे। तो वो थाउजेंड डिग्री सेंटीग्रेड के साथ निकल कर आता है। जो हॉटेस्ट होता है वो होता है बेसिक लावा, और दूसरा जो है कंपेरेटिवली लेस हॉट होता है, ठीक है। अब इसके एग्जाम्पल की बात करते हैं तो एक होता है डेक्कन का पठार, जिसके बारे में थोड़ी देर पहले हमने देखा। एक इरप्शन हुआ था पीली आइलैंड पर। जो पीली आइलैंड है वहां पर एक माउंटेन है जिस माउंटेन का नाम है माउंट पीली। ये वेस्ट इंडीज के अंदर है, जो एक कैरेबियन कंट्री है। वेस्ट इंडीज आपने नाम सुना होगा, क्रिकेट के अंदर भी कई सारे प्लेयर्स है वहां से, एक टीम है वहां की। तो वेस्ट इंडीज के अंदर एक बार वोल्केनिक इरप्शन हुआ था, ज्वालामुखी वहां पर फटी थी उन्नीस सौ दो में। उन्नीस सौ दो में जब यहां पर वोल्केनिक इरप्शन हुआ था तो एक बार के वोल्केनिक इरप्शन के साथ तीस हजार लोग वहीं धराशायी हो गए थे। तीस हजार लोग एक साथ मर चुके थे। इतना डिजास्ट्रस था ये माउंट पीली पर होने वाला वोल्केनिक इरप्शन। क्यों? क्योंकि ये है एक एसिडिक इरप्शन, और एसिडिक इरप्शन जब होता है वो वायलेंटली होता है, ये जेंटली होता है, आराम से होता है, समुद्र के अंदर होता है, इसके अंदर लावा निकलता है, धीरे धीरे फैलता जाता है। इवन कई सारी जो वोल्केनो जो होती है जहां पर लोग देखने के लिए जाते हैं, वहां पर एसिडिक लावा नहीं निकलता, दूर से टूरिस्ट देखते हैं उसे ऐसे करके निहारते हैं, तो वो होता है बेसिक लावा। वो वही एसिडिक जो लावा होता है वो वायलेंटली निकलता है। जैसे मैंने थोड़ी देर पहले बताया कि उसके अंदर से जो पत्थर निकलते हैं वो बंदूक की गोलियों की तरह आते हैं, जो सभी चीजों को तहस नहस कर देते। तो इसी टाइप का इरप्शन हुआ था पीली के अंदर। ये था डिफरेंस लावा के अंदर। अब लावा के डिफरेंस के अंदर बात की, इसके आगे देखो यहां पर हम देखेंगे volcano based on periodicity. Periodicity मतलब उनकी उम्र के आधार पर वोल्केनो को कितने पार्ट में बांटा गया। हर चीज की उम्र होती है, आपकी भी है, मेरी भी है, धरती की भी है। तो धरती पर जन्म हुई इन ज्वालामुखियों की भी उम्र है, इनकी एज है, उस एज के बेसिस पर इनको अलग-अलग पार्ट में क्लासिफाई किया गया है। तो first is active volcano. Active volcano वो वोल्केनो होती है जो कि सक्रिय होती है, जो एक्टिव होती है, जो ग्रेजुअली इरप्ट होती है, तेजी से इरप्ट होती है, फटाफट इरप्ट होती है, ठीक है, फ्रीक्वेंटली जो होती है वो होती है हमारी एक्टिव वोल्केनो, जिसका पता ही नहीं होता कि कब इरप्ट आउट हो जाए। Like Mount Stromboli. Mount Stromboli is situated inside the Mediterranean Sea and it is termed as the lighthouse of Mediterranean Sea. इस माउंट स्ट्रोम्बोली को मेडिटेरेनियन सी का लाइट हाउस भी कहा जाता है। और यो, ये क्वेश्चन हमारी एग्जाम के अंदर पूछा गया है, तो इसे ध्यान में रखना। Mount Stromboli is situated inside the Mediterranean Sea and it is the lighthouse of Mediterranean Sea. और ये एक एक्टिव वोल्केनो है। एक्टिव वोल्केनो है तभी तो इस तरीके से वो निकालती है धुआं, इस तरीके से लाइट निकालती है, और इसी लाइट के कारण इसे हम बोला जाता है लाइट हाउस। इसके बाद दूसरी वोल्केनो आती है डोरमेंट वोल्केनो। ये दिख रहा है आपको डोरमेंट वोल्केनो। ये डोरमेंट वोल्केनो का एग्जांपल है Mount Kilimanjaro, Mount Fuji. Mount Kilimanjaro is the highest peak of किस कॉन्टिनेंट की हाईएस्ट पीक है माउंट किलिमंजारो? ये आपको आंसर करना है कि कौन से कॉन्टिनेंट की हाईएस्ट पीक है माउंट किलिमंजारो, और ये कौन से देश के अंदर है, उस कॉन्टिनेंट के, उस महाद्वीप के कौन से देश के अंदर है माउंट किलिमंजारो, उसके बारे में आपको बताना है। बट किलिमंजारो एक डोरमेंट वोल्केनो, और डोरमेंट वोल्केनो क्या होती है पहले ये तो देखते हैं। डोरमेंट वोल्केनो ऐसी वोल्केनो है जो काफी टाइम से इरप्ट आउट नहीं हुई, हुई है, काफी टाइम, काफी टाइम से उसके अंदर से लावा बाहर नहीं आया, बट पॉसिबिलिटीज है कि फ्यूचर में वहां पर इरप्शन हो। तो वो वोल्केनो जो काफी टाइम से बंद है बट कंडीशन बनती है कि वो फ्यूचर में इरप्ट आउट हो सकती है, वो वोल्केनो होती है डोरमेंट वोल्केनो।
वो दूसरी वोल्केनो जो कि एक्सटिंक्ट वोल्केनो की कैटेगरी में आती है, एक्सटिंक्ट वोल्केनो वो वोल्केनो होती है जो कि पास्ट में बहुत बड़ी वोल्केनो थी, जो वायलेंटली इरप्ट होती थी, acidic basaltic according to lava जो होती थी, अब वो वोल्केनो आगे फ्यूचर में इरप्ट आउट नहीं होगी। तो जो वोल्केनो फ्यूचर में इरप्ट आउट नहीं होगी उस वोल्केनो को हम बोलते हैं एक्सटिंक्ट वोल्केनो। और एक्सटिंक्ट वोल्केनो को कहा जाता है, उसका एग्जाम्पल है कोह सुल्तान। कोह सुल्तान जो इराक के अंदर है, ईरान के अंदर है, that is the extinct volcano of the world. अब कोई वोल्केनो खत्म होती है उसका क्या साइन होता, कब वोल्केनो जाकर खत्म होने लगती है? जैसे वोल्केनो एकदम से इरप्शन हो रहा है, तेजी से वोल्केनो का पार्टिकल्स बाहर आ रहे हैं, लावा बाहर आ रहा, ग्रोविंग एवेलांच, तो वोल्केनो खत्म होगी ये पता हमें कैसे चलता है? इस बारे में पता चलता है जब वोल्केनो से पानी निकलने लग जाए, जब वोल्केनो का जो इरप्शन है वो कंप्लीट हो जाए और इरप्शन के एंड में जब धीरे धीरे वाटर वेपर्स उसके अंदर से आने लगती है, तब ये साइन होता है, ये इंडिकेशन होता है कि अब वोल्केनिक इरप्शन कम होने वाला है या फिर अब इस बार का जो इरप्शन है वो रुकने वाला है। और इसी वाटर वेपर के निकलने वाले फिनोमेना को हम बोलते हैं फ्यूमेरोल्स, इसे हम बोलते हैं फ्यूमेरोल। फ्यूमेरोल, फ्यूमेरोल में क्या होता है, वोल्केनो के अंदर से लावा निकलता है और लावा के साथ साथ पानी भी निकलने लग जाता है, और इसी पानी के अंदर अगर यदि सल्फर जुड़ जाता है तो इसे हम बोलते हैं सोल्फात्रे। फ्यूमेरोल, सोल्फात्रे और मुफाते, ये तीनों टर्म होती है जब वोल्केनो खत्म होने की कगार पर आती है तो ये साइन शो करती है, ठीक है। तो फ्यूमेरोल्स को देखा जब वोल्केनो खत्म होने की कगार पर आती है। ये एक्सटिंक्ट वोल्केनो जो कि बिल्कुल बंद है, डोरमेंट वोल्केनो जो पास्ट में थी अब नहीं है बट इन फ्यूचर हो सकती है। एक्टिव वोल्केनो जैसे कि स्ट्रोम्बोली की बात की हमने, एक्टिव वोल्केनो वो वोल्केनो जो कि पास्ट में भी थी, अभी भी है और फ्यूचर में भी हो सकती है। और हमारे इंडिया के अंदर कौन सी एक्टिव वोल्केनो है, इसका आंसर आपको देना है। आप सभी लोगों को पता होगा, आपने आपकी किताबों में पढ़ा होगा या फिर किताबों में नहीं तो किसी के मुंह से सुना होगा कि हमारे देश, हमारे भारतवर्ष के अंदर ऐसी कौन सी वोल्केनो है जो कि एक्टिव वोल्केनो, एकमात्र वोल्केनो है। तो उस वोल्केनो का नाम आपको कमेंट करके बताना है। तो these are the volcanoes on the basis of age. Now on the basis of eruption, volcanoes are classified into two parts. कितने पार्ट्स में देख लिया अभी तक हमने? पहला तो हमने देखा था On the basis of lava. तो वोल्केनो के दो टाइप के लावा होते हैं, बेसिक लावा और एसिडिक लावा। दूसरा, हम on the basis of age हमने देखा एक्टिव, डोरमेंट एंड एक्सटिंक्ट। अब इसके बाद थर्ड हम बात करते हैं on the basis of eruption. जो इरप्शन किस चीज का होता है, जो लावा का इरप्शन होता है, उस इरप्शन के बेसिस पर वोल्केनो को कितने पार्ट में क्लासिफाई किया गया है उस बारे में यहां पर देखो। तो पहला, जब ये जो वोल्केनो होती है, इस वोल्केनो के एकदम सेंटर से लावा बाहर आए तो इसे हम बोलते हैं सेंट्रल इरप्शन। जब वोल्केनो का जो एकदम सेंटर है, जो वेंट है, इस वेंट से लावा निकल के बाहर आए तो इसे हम बोलते हैं सेंट्रल वोल्केनिज्म या फिर सेंट्रल इरप्शन। बट जब लावा नालियों से निकल के बाहर आए, जैसे कि मिड ओशनिक रिज, इसी टाइप की होती है मिड ओशनिक रिज, जब दो प्लेट एकदम से दूर हो जाती है, जो डिस्टेंस बनी है दोनों हाथों के बीच में, तो सब एरिया से लावा बाहर आता है। तो जो इतने सारे एरिया से लावा बाहर आता है उसे बोलते हैं हम फीजर इरप्शन। एक central eruption in in which lava is outpour from a single point, and second one is fissure eruption, जिसमें इंटायर वैली से लावा निकल के बाहर आता है। तो फीजर इरप्शन हुआ, सेंट्रल इरप्शन हुआ। सेंट्रल इरप्शन की भी एक क्वालिटी है और फीजर इरप्शन की भी एक प्रॉपर्टी और क्वालिटी है। क्या प्रॉपर्टी है, क्या क्वालिटी, उसके बारे में यहां देखो। सेंट्रल इरप्शन जो होता है वो वायलेंट होता है और फीजर इरप्शन जो होता है वो जेंटल होता है, वो वायलेंट नहीं होता। क्यों नहीं होता? वो इसलिए नहीं होता क्योंकि जब पूरा का पूरा प्रेशर एक पॉइंट पर लग जाए, इस अकेले होल के ऊपर जब पूरा प्रेशर लगता है तो क्या होता है, वायलेंटली इरप्ट आउट होता है, तेजी से चीजें निकल के बाहर आती है। तो सेंट्रल इरप्शन जो होता है वो होता है डिजास्ट्रस या फिर वायलेंट। वहीं जो फीजर इरप्शन होता है, फीजर इरप्शन के अंदर क्या होता है, लावा जो होता है वो लावा एक नाली से बाहर आता है, तो यहां पर प्रेशर लग ही नहीं पाता उतना, एक एक पॉइंट से बाहर आ गया तो यहां पर हेवी प्रेशर, और दूसरा इतनी बड़ी रीच से बाहर आया, तो इसलिए यहां पर प्रेशर ज्यादा नहीं होगा, ये इतना वायलेंट नहीं होगा, ये जेंटल होगा। और ये जो सेंट्रल इरप्शन है ये होगा वायलेंट, डिजास्ट्रस। तो on the basis of eruption volcanoes are classified into two parts, the central eruption and the fissure eruption. इसी के बाद बात करते हैं वोल्केनिक लैंडफॉर्म की। वोल्केनो का काम क्या था? मैंने VOLCANISM की प्रोसेसेस में सबसे VOLCANISM की प्रोसेस में सबसे पहले स्पेसिफाई किया था कि वोल्केनो एक पहाड़ होता है और VOLCANISM एक प्रोसेस होती है, जिस प्रोसेस के अंदर इंटीरियर से लावा निकल के बाहर आता है और बाहर आने के बाद सॉलिडिफाई होता है और सॉलिडिफाई होने के बाद एक नए लैंडफॉर्म का फॉर्मेशन करता है। तो सारी प्रोसेस को हम बोलते हैं VOLCANISM।
तो VOLCANISM की प्रोसेसेस के अंदर दो तरह के लैंडफॉर्म बनते हैं। एक लैंडफॉर्म जो कि धरती के भीतर बनते हैं, ये वाले जो अर्थ के इंटीरियर में बनेंगे, इन्हें हम बोलेंगे इंट्रूसिव लैंडफॉर्म। और वो लैंडफॉर्म जो कि अर्थ के बाहर बनेंगे, इन लैंडफॉर्म्स को हम बोलेंगे एक्सट्रूसिव लैंडफॉर्म। एक इंट्रूसिव, एक एक्सट्रूसिव। नाम से क्लियर हो रहा है, जैसे इंटीरियर एक्सटीरियर होता है वही इंट्रूसिव एक्सट्रूसिव। तो इंट्रूसिव लैंडफॉर्म की क्या डेफिनेशन है? The volcanic landform which are created by the solidification of lava inside the earth crust are known as intrusive landform. समझ में आया? Inside the earth crust, highlighted words को देखो, वही द वोल्केनिक लैंडफॉर्म और the volcanic particle which are erupted out from the earth surface solidify and create a new landform, that are the extrusive landform, that are on the earth, not inside the earth. अर्थ की क्रस्ट के ऊपर, अर्थ की सरफेस के ऊपर, तो वो होते एक्सट्रूसिव, और जो अर्थ के इंटीरियर में होते वो होते इंट्रूसिव। तो कई लैंडफॉर्म जो होते हैं वो इंट्रूसिव लैंडफॉर्म होते हैं, जहां से हमारी NDA की रिटन exam जीएटी के अंदर क्वेश्चन पूछा हुआ था, तो कौन से होते इंट्रूसिव वोल्केनिक लैंडफॉर्म, उनको देखते हैं। इतने सारे लैंडफॉर्म होते हैं, याद कर सको नहीं कर सको, जैसे ही याद करना पड़े ये लर्न होना चाहिए। ये सारे के सारे लैंडफॉर्म्स इंपॉर्टेंट है क्योंकि इन्हीं में से एक लैंडफॉर्म के ऊपर क्वेश्चन पूछ लिया गया है हमारी exam के अंदर। तो ये लैंडफॉर्म्स क्या होते हैं एक एक करके देखते हैं। कुछ लैंडफॉर्म्स जो होते हैं वो हॉरिजॉन्टली बने होते हैं और कुछ लैंडफॉर्म्स होते हैं जो वर्टिकली बने होते हैं। Vertical landform like dyke, this one. दूसरा वर्टिकल लैंडफॉर्म वेंट, जो कि पाइप होता है। तो ये क्या होता है वर्टिकल। अब बाकी के जो बचे हुए वो सारे हॉरिजॉन्टल लैंडफॉर्म है। अभी हॉरिजॉन्टल लैंडफॉर्म कैसे बने? देखो, जब अगर लावा के अंदर इतनी ताकत हो, उसका डिटर्मिनेशन स्ट्रोंग हो, तो वो तोड़ फोड़ के धरती के ऊपर आ ही जाएगा। बट अगर यदि उस लावा के, अगर उस लावा के अंदर ताकत ना हो, उस लावा के अंदर इतना पोटेंशियल ना हो, तो धरती के भीतर ही सॉलिडिफाई होगा। और जब वो अर्थ के अंदर ही सॉलिडिफाई होगा तो अर्थ के अंदर अलग अलग लैंडफॉर्म का फॉर्मेशन करेगा। तो कौन कौन से लैंडफॉर्म वोल्केनो से अर्थ के अंदर बनते हैं, उन लैंडफॉर्म्स को हम बोलते हैं इंट्रूसिव लैंडफॉर्म। तो पहले लैंडफॉर्म की यहां पर बात की जाए तो वो होता है लोपोलिथ। लोपोलिथ वर्ड दिख रहा है। लोपोलिथ जो होता है वो होता है बाउल शेप या फिर सोसर शेप। तो जो यहां पर आपको दिख रहा है एक बाउल के फॉर्म में, इट इज योर लोपोलिथ, जो कि बाउल शेप में होता है, अर्थ के इंटीरियर में वोल्केनिक एक्टिविटीज के कारण बनता है। दूसरा होता है लोकोलिथ। लोकोलिथ होता है ये वाला, जो कि छोटा सा डोम होता है, स्मॉल डोम होता है, जो कि वोल्केनो के अंदर ही, धरती के अंदर ही बनता है लावा के सॉलिडिफाई हो जाने के। ये लाल कलर से जहां भी जो दिख रहा है ना, ये खून नहीं है, लाल रंग से जो भी दिख रहा है वो लाल रंग से दिख रहा है लावा, और इस लावा के सॉलिडिफिकेशन के कारण बनता है लेकोलिथ। तो लेकोलिथ यहां पर दूसरा लैंडफॉर्म होता है। तीसरा होता है फेकोलिथ। फेकोलिथ जो होता है वो होता है वेवी शेप में। ये यहां पर जो दिख रहा है जिसका शेप वेव टाइप है, वेव देखिए ना, वेव, कुछ वेव्स जो कि शॉर्ट वेवलेंथ की होती है, कुछ वेव्स जो कि लॉन्ग वेवलेंथ की होती है, ठीक है। तो इस टाइप का जो वेवी टाइप जो लैंडफॉर्म होता है जो यहां पर बना हुआ है, इस टाइप के वेवी लैंडफॉर्म को हम बोलते हैं फेकोलिथ। इस वेवी लैंडफॉर्म के अंदर ये वाला जो ऊपर वाला पार्ट है इसे हम बोलते हैं एंटीक्लाइन, और वहीं जो नीचे वाला पार्ट है इस नीचे वाले पार्ट को हम बोलते हैं सिनक्लाइन। सिनक्लाइन जो नीचे वाला वेव, नीचे वाला जिसे हम ट्रफ भी बोलते हैं, और ऊपर वाला जो क्रेस्ट है इस क्रेस्ट को हम बोलते हैं एंटीक्लाइन। तो एंटीक्लाइन सिनक्लाइन के फॉर्म में जो लावा सॉलिडिफाई होकर जो लैंडफॉर्म बनाता है जिसे सिंपली वेवी शेप कहते हैं, it is our phacolith. Next sill, ये इंटायरली हॉरिजॉन्टली डिपॉजिट होता है, ये जो पूरी तरीके से बिल्कुल एक फ्लैट, कोई ऊंचा नहीं कोई नीचा नहीं, इट इज आर सील। तो सील होता है। सील के बाद अगला डाइक जो होता है, डाइक जो होता है, डाइक जो स्ट्रेट होता है, डाइक जो होता है पूरा वर्टिकल होता है, और वर्टिकल होने के साथ साथ उसका स्ट्रक्चर इस टाइप का होता है। तो ये हो गया हमारा डाइक। डाइक के बाद अगला होता है बेथोलिथ, अ वेरी इंपॉर्टेंट, जो कि सबसे ज्यादा पार्ट कवर करके रखा हुआ है इंटीरियर में वोल्केनो का। ये एक तरीके का प्लूटोन होता है, एक तरीके का ऐसा स्ट्रक्चर होता है जो लार्ज अमाउंट में लावा को एक्यूमुलेट करके रखता है और एक बड़ा सा डोम बनाता है। डोम जानते हो क्या होते हैं? जो मंदिरों के ऊपर जो, जो इस टाइप का स्ट्रक्चर होता है ना, उसे हम डोम बोलते हैं। ये है डोम। अधिक जानकारी के लिए हमारे जो हिस्ट्री के टीचर है मुक्तक सिंह राठौर सर, उनसे आप बात कीजिएगा डोम क्या होता है। तो ये होता है डोम जो कि मंदिरों के ऊपर बनाया जाता है, और इसे हम बेथोलिथ भी कहते हैं, जो कि लावा वोल्केनो के अंदर सॉलिडिफाई होकर बनता है। तो ये थे दोस्तों सारे के सारे वो लैंडफॉर्म जो कि वोल्केनो के इंटीरियर में बनते हैं। बट ये लैंडफॉर्म बहुत ज्यादा जरूरी है क्योंकि यहां से क्वेश्चंस पूछे गए हैं। तो आप सारे के सारे लैंडफॉर्म्स को देख लो और इन लैंडफॉर्म का शेप चेक कर लो।
ठीक है, आप यहां पर स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो। और इसी के अलावा जो इसके जो नोट्स है वो नोट्स आपको हमेशा की तरह हर फैकल्टीज बताते हैं कि वो PW APP के अंदर आपको SHAKTI Batch के अंदर देखने को मिलते हैं। SHAKTI Batch के अंदर हर लेक्चर के साथ वो नोट्स अलाइंड होते हैं, जुड़े होते हैं, तो वहां पर जाकर आप निकाल सकते हो। पीडीएफ भी आपको मिल जाएगी, इसके साथ साथ जो नोट्स प्रोवाइड किए जाएंगे वो नोट्स भी आपको मिल जाएंगे। तो SHAKTI Batch PW APP के अंदर SHAKTI Batch पर आप जाकर ये चेक कर लेना। दूसरा होता है एक्सट्रूसिव वोल्केनिक लैंडफॉर्म। डेफिनेशन बताने की जरूरत नहीं, जो बाहर बनते वो एक्सट्रूसिव लैंडफॉर्म होते हैं। एक्सट्रूसिव लैंडफॉर्म के अंदर सबसे पहला लैंडफॉर्म इसे बोलते हैं सिंडर एश कोन, मतलब जो राख से मिलकर जो कोन बनता है, ये जो लावा जो वोल्केनो के बाहर ये जो बनता है, जो आपको दिखाई देता है, उसे हम कोन बोलते हैं। तो ये जो कोन होता है जिसे हिंदी में कोण कहते हैं, ये कोण जब वोल्केनो के बाहर बनता है और राख से बनता है, डस्ट से बनता है, तो इस कोन को हम बोलते हैं cinder cone. Cinder cone is the extrusive volcanic landform which are formed on the earth surface. इसकी हाइट कम होती है and it is made up of ash and dust. Dust और एश से मिलकर जो कोन बनता है that is the cinder cone. Cinder cone के बाद अगला एक्सट्रूसिव वोल्केनिक लैंडफॉर्म होता है कॉम्पोजिट कोन। कॉम्पोजिट कोन जो होता है, कॉम्पोजिट कोन अगेन बनता है एंडेसाइटिक लावा से, जो हाइट गेन करता जाता है। इसके अंदर जो पार्टिकल्स होते हैं वो लेयर बाय लेयर आगे बढ़ते जाते हैं। तो जो कॉम्पोजिट वोल्केनो वोल्केनिक कोन होता है या फिर जो कॉम्पोजिट इरप्शन होता है वो वॉयलेंट होता है, और वॉयलेंट होने के साथ साथ ये लेयर्स के फॉर्म में होता है। तो ये कॉम्पोजिट इरप्शन जो होता है इसकी हाइट भी ज्यादा होती है। इसके अंदर जो मटेरियल्स होते हैं इस कॉम्पोजिट कोन की हाइट को बढ़ा देते हैं। तो कॉम्पोजिट कोन और सिंडर कोन में क्या अंतर है? सिंडर कोन की हाइट कम, राख से बना होता है, और कॉम्पोजिट कोन प्योर लावा से बना होता है। 24 कैरेट गोल्ड, ऐसा गोल्ड नहीं होता वो, पर गोल्ड जैसे कई सारे मिनरल्स उसके अंदर से निकलते हैं, उन्हीं से मिलकर बना होता है कॉम्पोजिट कोन। नेक्स्ट होता है पैरासाइट कोन। पैरासाइट कोन ये है मेन वोल्केनो, और इस वोल्केनो के अंदर ये है इसका वेंट। जब जो प्राइमरी वेंट होता है, इस प्राइमरी वेंट के अंदर से एक दूसरा पाइप फूट जा, लीक होता है ना, बस वैसा का वैसे अर्थ के अंदर वोल्केनो से भी होता है। तो जब ये वेंट टूट जाए तो टूटने के बाद एक दूसरा वेंट बना लेता है, तो लावा अब ऐसे निकलेगा।
यहां से भी निकलेगा और बाहर से भी निकलेगा। तो ये जो वेंट होता है, ये जो दूसरा वेंट बनता है, ये दूसरा वेंट अपने ऊपर एक अलग कोन बना लेता है, मतलब कोण के ऊपर भी कोण, वो होता है हमारा पैरासाइट कोन। पैरासाइट कोन जो होता है कैसे बना? मेन वेंट से लावा निकल के बाहर आया और लावा के बाहर आ जाने के कारण यहां पर जब लावा अगेन एक्यूमुलेट हुआ तो वोल्केनो के ऊपर कोण के ऊपर जो कोण बना, जो कोन होते हैं उन कोन के ऊपर जो दूसरा कोन बना वो होता है पैरासाइट कोन, जो कि एक सेकेंडरी कोन होता है, जो कि वोल्केनो के ऊपर कई सारे वोल्केनिक लैंडफॉर्म ऐसे होते हैं जिनके ऊपर हमें ये देखने को मिलता है। नेक्स्ट, ये वो रीजन है वर्ल्ड का जहां पर वोल्केनिक एक्टिविटीज होती है। अब मेरे पीछे जो आप जो देख पा रहे हो, जो मेरे ऊपर माला का काम कर रहा है, जो एक गार्लैंड की तरह दिखाई दे रहा मेरे सराउंडिंग में, वो है लाल कलर से बसा हुआ, लाल कलर से प्लॉट किया गया, इलेबरेट किया गया पैसिफिक रिंग ऑफ फायर। ये पूरा जो पोर्शन है, this one is Pacific ring of fire. सबसे पहले लेक्चर के अंदर मैंने बताया था कि एक दिन ऐसा आएगा जब आप सीख जाओगे रिंग ऑफ फायर क्या होता है। रिंग ऑफ फायर वो एरिया होता है जहां पर वोल्केनिक एक्टिविटी सबसे ज्यादा होती है। वोल्केनिक एक्टिविटी इतनी ज्यादा होती है इस एरिया के अंदर कि एक रिंग बना ली उसने, वो रिंग जिसके अंदर से आग निकलती है। देयरफॉर द पैसिफिक रीजन, वो रीजन पैसिफिक का जहां पर सबसे बड़ी पैसिफिक प्लेट कई सारी छोटी बड़ी प्लेट से टकराती है, South American, North American, South American, Atlantic plate, Atlantic, North American, South American plate से टकराती है, जापान प्लेट से टकराती है, फिलीपींस प्लेट से टकराती है, नाजाका प्लेट से टकराती है, कैलिफोर्नियन प्लेट से टकराती है। तो इतनी सारी प्लेट से जब ये टकराती है तो उस जरा से कोलिजन के कारण नंबर्स में यहां पर वोल्केनिक इरप्शंस होते हैं, और इन वोल्केनिक इरप्शन के कारण इस एरिया को पैसिफिक रिंग ऑफ फायर भी कहा गया है, या फिर circum Pacific belt. So it is the first volcanic region of the world. जो वोल्केनो का डिस्ट्रीब्यूशन होता है उसमें सबसे पहला रीजन जिसे बोला जाता है that is the Pacific ring of fire. दूसरा होता है मिड कॉन्टिनेंटल बेल्ट, ये वाला रीजन जो कि अफ्रीका के नॉर्थ में है, इंडिया के नॉर्थ से धरती गोल है इसलिए वो पार्ट और ये पार्ट जुड़ा हुआ है, तो इंडिया के नॉर्थ में है, उसके बाद है तो मेडिटेरेनियन सी के नॉर्थ में, तो इस रीजन को हम बोलते हैं मिड continental belt. Mid continental belt होता है जो कि हिमालय के नॉर्थ से लेकर तो मेडिटेरेनियन सी तक फैला हुआ है। तो this one is mid continental belt. इसमें सबसे ज्यादा जो वोल्केनिक इरप्शन है ये अफ्रीका के नॉर्थ में होते हैं। हिमालय में पहले वोल्केनिक इरप्शन हुआ करते थे जब इंडियन प्लेट और यूरेशियन प्लेट पूरी तरीके से कोलाइड नहीं हुई थी। हिमालय के कई पार्ट के अंदर वोल्केनिक इरप्शन होते थे जैसे कालाकोट, बट अब वहां पर इतने वोल्केनिक उतने क्या होते ही नहीं है हिमालय वाले रीजन के अंदर। बट जो मेडिटेरेनियन वाला रीजन है उसी के अंदर एक वोल्केनो है जिसका नाम है Mount Stromboli, which is termed as lighthouse of Mediterranean Sea. इसके बाद it is the mid Atlantic ridge. Mid Atlantic ridge से कौन सा इरप्शन होगा? यहां से होगा फीजर इरप्शन। दो प्लेट दूर दूर जाएगी और दूर दूर जाने के कारण जो लावा होगा वो सेंटर से बाहर निकल के आएगा, एक प्लेट से बाहर निकल के आएगा, तो वो होगा हमारा मिड अटलांटिक रिज के अंदर। Mid Atlantic ridge, mid continental belt, Pacific ring of fire. तो इतने ये तीन रीजन है यहां पर जहां से वोल्केनिक इरप्शन सबसे ज्यादा होता है। अब इसके बाद यहां पर हम कुछ छोटे छोटे टॉपिक्स की बात करते हैं। गीजर क्या होते हैं? गीजर, हम हमारे बाथरूम की गीजर की बात नहीं कर रहे, बट उसी गीजर, वो जो वॉशरूम का गीजर होता है वो भी इसी आइडिया पर काम करता है, गर्म पानी देना। गीजर भी इसी टाइप के होते हैं जिन्हें हम फाउंटेन भी बोलते हैं, hot water fountain. Hot water fountain क्या होते हैं? देखो ये हमारी अर्थ है, हमारी अर्थ के अंदर कई एरिया में वाटर के एक्वीफर्स हैं। ये एक्वीफायर, जो एक्वीफर्स होते हैं ये नीचे से गर्म होते हैं अर्थ की जियोथर्मल एनर्जी के कारण। ये जो ब्लू कलर से प्लॉट है ये सब है एक्वीफर। एक्वीफर, एक्वीफर किसे बोलते हैं? जैसे स्विमिंग पूल अर्थ के ऊपर होता है वैसे के वैसे पानी के स्विमिंग पूल समझ लो जो कि धरती के अंदर होते हैं, उन्हें हम एक्वीफर बोलते हैं। तो ये एक्वीफर जब नीचे से गर्म होते हैं तो नीचे से गर्म होने के कारण इनका जो पानी है वो बनता है वाटर वेपर, वाटर कन्वर्ट हो जाता है वाटर वेपर में, स्टीम में कन्वर्ट हो जाता है, और फिर ये स्टीम तेजी से निकल के अर्थ सरफेस के ऊपर आता है, और अर्थ सरफेस के ऊपर आता तो प्रेशर से बाहर निकलता है, और इसी प्रेशर से बाहर निकलने वाले लैंडफॉर्म को हम बोलते हैं गीजर। अर्थ के इंटीरियर से पानी का गर्म होना, अर्थ के इंटीरियर एनर्जी के कारण, कुछ मैग्नेटिक एनर्जी के कारण, जियो थर्मल एनर्जी के कारण जब पानी गर्म होता है और स्टीम के फॉर्म में तेज बाहर आता है तो उस तेज बाहर आए हुए पानी को हम बोलते हैं यहां पर गीजर। तो ये हो जाता है गीजर। गीजर के बाद दूसरा पॉइंट गीजर के लिए, that it is found रेयरली, हर कहीं नहीं मिलते ये। गीजर जो होते हैं उन्हीं एरिया के अंदर मिलते हैं जहां पर नीचे से पानी का एक्वीफर हो और पानी के एक्वीफर होने के साथ साथ उस एक्वीफर को सफिशिएंट अमाउंट में बॉटम से हीट एनर्जी मिले। गीजर का एग्जांपल है Yellowstone National Park of United State of America. United State of America के अंदर येलोस्टोन नेशनल पार्क है जिसे ओल्ड फेथफुल गीजर भी कहते हैं। तो उस ओल्ड फेथफुल गीजर के फोटोग्राफ्स कई सारे इंटरनेट पर डले हुए हैं, आप लोग चेक कीजिएगा। ये कॉन्सेप्ट होता है जिस तरीके से गीजर चलता है। इसी के बाद नेक्स्ट आता है हॉट स्प्रिंग। हॉट स्प्रिंग भी उसी तरीके का होता है कि धरती के अंदर कुछ पानी के एक्वीफर्स होते हैं, वो एक्वीफर्स नीचे से गर्म होते हैं, बट यहां पर जो हीट एनर्जी है वो कंपेरेटिवली गीजर से कम होगी। तो क्या होगा, वाटर निकल के बाहर तो आएगा बट प्रेशर से फाउंटेन का रोल नहीं लेगा, फाउंटेन जैसा स्ट्रक्चर नहीं बनाएगा। यहां पर पानी बाहर आएगा तो डिप्रेस्ड एरिया में इकट्ठा हो जाएगा। ये यहां पर जैसे ये वाटर जो है यहां पर इकट्ठा हो रहा है, और ये सारे गीजर्स कई सारे एरिया के अंदर हमें देखने को मिलते हैं। इवन इंडिया में भी कई जगह पर गीजर्स देखने को मिलते हैं, बट ये सॉरी हॉट स्प्रिंग्स देखने को मिलते हैं, बट ये हॉट स्प्रिंग्स गीजर की तरह फाउंटेन नहीं बनाते, ये धीरे से निकलते हैं और इस तरीके से लो एलिवेटेड एरिया के अंदर इकट्ठे हो जाते हैं। अब गीजर के अंदर कई सारे मिनरल्स होते हैं, कई सारे मिनरल्स होते हैं, और ऐसा बोला जाता, आपने भी सुना होगा, आपके घर वालों ने बोला होगा कि जो गर्म पानी के कुंड होते हैं या फिर किसी भी तीर्थ स्थल पर जो कुंड बने होते हैं, उन कुंड के अंदर जब हम एक डुबकी मारते हैं आंख बंद करके हाथ जोड़ के, तो ऐसा बोला जाता है हमारे सारे पाप दूर हो जाते हैं, हमारी काया निरोगी हो जाती है, सारी डिसीज जो होती है बॉडी में वो खत्म हो जाती है। वो इसलिए खत्म हो जाती है दोस्तों क्योंकि इसके अंदर मिलते हैं मिनरल्स जो कि अर्थ के इंटीरियर में आए हैं, अर्थ के इंटीरियर से आए। ये मिनरल्स आपकी बॉडी के साथ रिएक्शन करते हैं और आपकी बॉडी के ऊपर डर्मेटोलॉजी से रिलेटेड जितनी भी डिसीज होती है वो डिसीज फटाफट खत्म होती है। तो इनकी एक मेडिकल वैल्यू भी होती है। जो हाथ बंद करके हम अंदर डुबकी लगाते हैं ना, वो उस डुबकी लगाने का कारण है इन मिनरल्स का हमारी बॉडी से अटैच होना, और उस अटैच हो जाने के बाद हमारी बॉडी के ऊपर की जो डिसीज है वो धीरे धीरे खत्म हो जाती है हॉट स्प्रिंग के थ्रू। हॉट स्प्रिंग के बाद अब हम देखेंगे वोल्केनो के पॉजिटिव और नेगेटिव इंपैक्ट क्या क्या है, कितने वोल्केनो के पॉजिटिव इंपैक्ट्स है और कितने वोल्केनो के नेगेटिव इंपैक्ट्स है। नेगेटिव इंपैक्ट्स तो आप जाहिर सी बात है बता सकते हो, बताने की जरूरत है ही नहीं मुझे कि क्या वोल्केनो का नेगेटिव इंपैक्ट है, बट वोल्केनो के कुछ पॉजिटिव इंपैक्ट्स भी है। बात करते करते इस बारे में हम पहले भी बात कर चुके हैं, अभी हम यहां पर लिखेंगे कि क्या नेगेटिव इंपैक्ट होते हैं और क्या पॉजिटिव इंपैक्ट होते हैं वोल्केनो के। पहले बात करते हैं नेगेटिव इंपैक्ट के बारे में। नेगेटिव इंपैक्ट्स क्या होते हैं जो कि वोल्केनो को के थ्रू होते हैं, पॉजिटिव इंपैक्ट्स क्या होते हैं जो कि वोल्केनो के थ्रू होते हैं। तो नेगेटिव में पहला loss of life and property, कई सारे जानवरों की जान जाती है, कई सारी बिल्डिंग तबाह हो जाती है। सो ये लॉस ऑफ लाइफ और प्रॉपर्टी के अंदर आएगा। दूसरा पॉल्यूशन। जब वोल्केनो का इरप्शन होता है तो कई सारी गैसेस निकल के बाहर आती है और वो गैसेस उस टाइम पर एटमॉस्फेयर को पूरा पोल्यूट कर देती है। एक आइलैंड है इंडोनेशिया के पास जिसका नाम है क्राकाटोआ। क्राकाटोआ आइलैंड पर एक बार वोल्केनिक इरप्शन हुआ था तो इतना धुआं निकला था कि क्राकाटोआ विश्व के नक्शे से गायब हो चुका था। कोई सी भी जो सैटेलाइट थी उसे प्लॉट नहीं कर पा रही थी, इतना एटमॉस्फेयर उसका पोल्यूट हो चुका था। कई सारी गैसेस और ये निकलकर आज गई थी, तो ये पोल्यूशन का काम करता है। Harmful gases which are hazardous for health, जो फेटल होती है, जो खराब होती है हमारी हेल्थ के लिए, वो हार्मफुल गैसेस निकल के आती है वोल्केनो के अंदर से, जो कि नेगेटिवली हमको इंपैक्ट करती है। यहां पर आएगा हजार्डियस फॉर हेल्थ। इसी के बाद वोल्केनो के कुछ पॉजिटिव इंपैक्ट्स की बात करते हैं, तो किस तरीके से पॉजिटिवली वोल्केनो हमें इंपैक्ट करती है। पहला, it give us, it gives us information about interior of the earth. हमारी अर्थ के इंटीरियर के बारे में हमें इंफॉर्मेशन मिलती है वोल्केनो से, तो ये वोल्केनो का एक पॉजिटिव इंपैक्ट है। दूसरा, black soil formation. Black soil formation, volcano से जो लावा बाहर आता है, अगर वो लावा बेसाल्टिक है तो बेसाल्टिक लावा के ठंडे हो जाने से जो चट्टाने बनती बेसाल्टिक रॉक्स, उनके ऊपर जब इरोजन होता है तो उसी इरोजन का रिजल्ट बनता है ब्लैक सॉइल। ठीक है। मिनरल्स, कई सारे मिनरल्स जब वोल्केनो के अंदर से जो लावा आता है जिसे हम ग्लोइंग एवेलांच बोलते हैं, जब वो ठंडा होता है तो उस ठंडी चट्टानों के अंदर कई सारे मिनरल्स मिलते हैं, तो ये वोल्केनो के पॉजिटिव इंपैक्ट है। अर्थ के इंटीरियर के बारे में इंफॉर्मेशन देते हैं। एक और इसका पॉजिटिव इंपैक्ट है, जगह कम होने के कारण मैं लिख नहीं पा रहा हूं, आप समझ लो, सुन लो। वो पॉजिटिव इंपैक्ट है कि ये अर्थ के इंटीरियर के टेम्परेचर को डायनेमिक, डायनेमिकली मेंटेन करता है। अर्थ के इंटीरियर में जो टेम्परेचर बढ़ जाता है वोल्केनिक एक्टिविटी से वो टेम्परेचर बाहर आ जाता है, वो बाहर आ जाने के कारण थोड़ा सा टेम्परेचर में रिलैक्सेशन होता है। ठीक है, तो ये उसका अगेन एक पॉजिटिव पॉइंट है। तो ये वोल्केनो के नेगेटिव और पॉजिटिव कुछ पॉइंट्स है। वोल्केनो के बाद अगली हम बात करते हैं tsunami के बारे में। tsunami जो है वो एक जैपनीज वर्ड है।
जिसका मीनिंग होता है हार्बर वेव। Tsunami जो है एक जैपनीज वर्ड है, जापान से लिया गया है क्योंकि जापान के अंदर tsunami ज्यादा आती है। जापान जो है पैसिफिक ओशन के अंदर एक आइलैंड है जो होकाइडो और होन्शू आइलैंड को कंबाइनली मिलाकर हम बोलते हैं। तो उस एरिया के अंदर जो वेव्स आती है वो होती है tsunami, जिसे हार्बर वेव भी कहते हैं। ये सी वेव्स होती जो कि तेजी से किनारे की तरफ आती है और किनारे की तरफ आने के बाद है तो नेगेटिवली इंपैक्ट करती है। अब ये आप देख पा रहे हो फोटोग्राफ के अंदर कि कई सारी कार, शिप जो है ओशन के अंदर है और वहां पर तेजी से पानी किनारे की तरफ रोड साइड आ रहा है। तो ये जो पानी है ये समुद्र के बीच में से आ रहा है और ये आ रहा है tsunami के कारण, और tsunami आती है earthquake के कारण। जो earthquake जो समंदर के अंदर आता है वही earthquake कारण होता है tsunami का। जो प्राइमरी रीजन है tsunami का वो होता है earthquake. ये कुछ कारण है जिसके कारण tsunami आती है। पहला earthquake. अगर यदि अगर समुद्र के अंदर earthquake आता है, समुद्र के अंदर किसी जो प्लेट्स होती है उस प्लेट के अंदर जब earthquake आता है तो earthquake से जो ट्रेमर्स जनरेट होते हैं वो ट्रेमर्स पानी को शेक कर देते हैं, और वाटर जब शेक होता है तो बीच में से बल्ज बनता है। तो जब बीच में बल्ज बनता बड़ा सा ये, तो जो कोस्टल एरिया है जैसे ही इस एनर्जी के रिलीज हो जाने के कारण, जैसे एनर्जी धक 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 करके बाहर निकलेगी तो बीच में समंदर का पानी बल्ज बनने लगेगा, स्वेलिंग होने लगेगी, सूजन आने लगेगी। तो जैसे ही वाटर की स्वेलिंग होती है तो स्वेलिंग होने के कारण कोस्टल एरिया से वाटर पीछे की तरफ रिट्रीट करता है। जब वाटर पीछे की तरफ जाता है, जब जो सी बीचेस होती है जहां से पानी पीछे की तरफ जाता है, वो सबसे बड़ा साइन होता है, सबसे पहला इंडिकेशन होता है कि समुद्र के अंदर tsunami आने वाली है। तो इसी के कारण अगर यदि हम कोस्टल एरिया पर है, हम वहां पर टूरिज्म के लिए गए, घूमने के लिए गए, तो जब भी ऐसी कंडीशन बने कि सी वाटर तेजी से पीछे जा रहा है तो उसका यह मतलब होता है कि अब सी वाटर के अंदर tsunami आने वाली है, क्योंकि अब ये जो पानी जिसकी स्वेलिंग हुई है ये जैसे लूज होगा तो तेजी से कोस्टल एरिया की तरफ बढ़ेगा। वो कोस्टल एरिया की तरफ बढ़ने के कारण जो सी वेव्स है वो अपनी हाइट गेन करेगी, सौ सौ फुट की वेव्स आएगी और कोस्टल एरिया को हिट करेगी, जिसे हम tsunami कहते हैं। तो earthquake पहला रीजन हुआ। दूसरा सबमरीन लैंडस्लाइड। अगर कोई सी माउंटेन है जो समुद्र के अंदर है या फिर समुद्र के पास में किनारे पर, अगर उसके ऊपर लैंडस्लाइड हो तेजी से और तेजी से कई सारा भूखनन समुद्र में जाकर गिर जाए, समुद्र का पानी जो होता है हलचल सी मच जाती है उसके अंदर और वो भी tsunami का पार्ट ले लेता है। उसके बाद थर्ड सबमरीन वोल्केनिक इरप्शन। जब समुद्र के अंदर से तेजी से वोल्केनिक इरप्शन होता है, तेजी से ज्वालामुखी फटता है, तो पानी को उछाल देता है। और जब पानी उछल जाता है तेजी से और वो वाटर जब वापस रिट्रीट करता है तो रिट्रीटिंग करते वक्त वहां से tsunami जनरेट हो जाती है। फोर्थ is meteoroids. ये जो तेजी से जो मेटेरोइड्स होते हैं जो स्पेस में घूमते रहते हैं, सन के अराउंड रिवॉल्व करते रहते हैं, जैसे प्लैनेट्स है ना, आठ प्लैनेट, वैसे ही छोटे छोटे कई सारे मेटेरोइड्स है जो कि सन के अराउंड, किसी प्लैनेट के अराउंड रिवॉल्व करते हैं। अब रिवॉल्व करते करते सडनली अर्थ की तरफ गिरते, दूसरे प्लैनेट्स की तरफ गिरते, तो वो मेटेरोइड्स जो अर्थ की तरफ तेजी से आते हैं और वो जब समुद्र के अंदर गिरते हैं तो समुद्र के पानी के अंदर हलचल मचा देते हैं और वही हलचल यहां पर tsunami का नाम भी ले लेती है। तो ये चौथा कारण है जिसके कारण earthquake tsunami आती है। और जब tsunami आती है तो उसका कॉन्सिक्वेंसेस क्या होता है, किस तरीके से tsunami आती है और किस तरीके से डैमेज करती है। तो tsunami पहले तो पानी समुद्र के अंदर जाएगा, फिर तेजी से वाटर आता है। तो वाटर जब तेजी से आता है तो समुद्र के जो कॉन्टिनेंटल शेल्फ होती है उस कॉन्टिनेंटल शेल्फ के ऊपर एक लिविंग क्रिएचर होता है जो कि चट्टानों की तरह होता है, जिसे हम कोरल कहते हैं। कोरल के बारे में हम क्लाइमेटोलॉजी के अंदर जाएंगे, जानेंगे। तो ये जो कोरल होता है इस कोरल, कोरल को उखाड़ देती है और यहां पर जितने भी मैंग्रोव्स के जंगल है इन मैंग्रोव्स के जंगल को अपरूट कर देती है, सारी जड़ों को तोड़ देती है और फिर tsunami आगे बढ़ती है आपके कोस्टल एरिया की तरफ। और जब कोस्टल एरिया की तरफ tsunami आगे बढ़ती है तो कोस्टल एरिया पर जितने भी फिशरमैन होते हैं, जिनके घर होते हैं, वो तोड़ देती है। कई सारे ऐसे इंफ्रास्ट्रक्चर होते हैं, बड़े बड़े फ्रीजर्स होते हैं जिनके अंदर मछलियों को रखा जाता है, सब कुछ तोड़ देती है tsunami जब वो समुद्र के अंदर से तेजी से यहां पर आती है। बट ये मैंग्रोव्स जो होते हैं और कई सैंडबार्स जो होते हैं, जो मैंने कल आपको जियोमॉर्फिक प्रोसेसेस के अंदर बताए थे, वो सैंडबार्स, ये मैंग्रोव्स tsunami की जो इंटेंसिटी है, tsunami का जो मैग्नीट्यूड है, उस मैग्नीट्यूड को कम कर देते हैं। जिस ताकत से tsunami आ रहा है उस ताकत में थोड़ा सा ब्रेक लगा देते हैं। वो जैसे वो ब्रेक लगता है तो धीरे धीरे तरीके से हमारे कोस्टल एरिया की तरफ बढ़ती है, उतनी ताकत से नहीं बढ़ पाती जितनी डायरेक्टली आती। क्यों? क्योंकि अगर ये इंडिया है हमारा और यहां पर मैंग्रोव्स लगे, ये इस टाइप के पेड़, तो जब tsunami की वेव यहां से आएगी तो ये मैंग्रोव्स इसके लिए एक हिंड्रेंस का काम करेंगे, एक ऑब्स्टेकल क्रिएट करेंगे और इसी ऑब्स्टेकल के कारण क्या होगा, ये वेव यहां पर थोड़ी सी धीमी पड़ जाएगी। तो मैंग्रोव से हमको, मैंग्रोव जो है वो हमको tsunami से बचाते हैं, कोरल्स जो है वो हमको tsunami से बचाते हैं, कई सारे सैंडबार्स जो है वो हमें tsunami से बचाते हैं। इसके बाद ये हमारा इंडिया है और ये इंडियन ओशन है। इस इंडियन ओशन के अंदर 2004 में tsunami आई थी और tsunami आने पर यहां पर एक एपिसेंटर बना था इंडोनेशिया के पास, और इस एपिसेंटर के पास एक earthquake जनरेट हुआ और वो earthquake जैसे ही जनरेट हुआ तो इस earthquake ने सबमरीन tsunami को जनरेट कर दिया, tsunami को जनरेट कर दिया, जिसे हम सबमरीन earthquake भी बोलते हैं। तो जैसे ही tsunami जनरेट हुई, ये tsunami वेव्स इंडिया की तरफ भी आई, ऑस्ट्रेलिया की तरफ भी गई, इंडोनेशिया तरफ भी गई। तो इस पॉइंट से जो tsunami वेव जनरेट हुई, वो tsunami वेव जब इंडिया की तरफ गई तो इंडिया का पहले जो सदर्न मोस्ट पॉइंट था, जिसे इंदिरा पॉइंट भी बोलते हैं, जो अंडमान निकोबार में था, वो पॉइंट डूब गया। वो पॉइंट डुबा दिया डुबा दिया गया दिसंबर 2004 की आई हुई tsunami से। ये tsunami आई थी इंडियन प्लेट और बर्मन प्लेट के कोलिजन के कारण। इंडियन और बर्मन प्लेट के कोलिजन से earthquake जनरेट हुआ और उस earthquake का आफ्टर इफेक्ट बना tsunami. क्योंकि कॉन्सिक्वेंसेस में हमने क्या देखा था, फैक्टर में सबसे पहले क्या देखा था कि earthquake largely responsible for tsunami, primarily responsible for tsunami. तो जैसे earthquake आया तो उसी earthquake के कारण tsunami आई और उसी tsunami ने इंडिया का जो सदर्न मोस्ट पॉइंट है, जिसे इंदिरा पॉइंट बोलते हैं, उसे डुबा दिया। अब इंडिया का सदर्न मोस्ट पॉइंट क्या है, ये आपको कमेंट करके बताना है। कौन सा ऐसा पॉइंट है जो इंडिया का सदर्न मोस्ट पॉइंट है और कौन सी हिल्स को इंडिया की सदर्न मोस्ट हिल्स कहा जाता है, ये दोनों पॉइंट आपको कमेंट बॉक्स में बताने हैं। फिर इसके बाद हमारे तीनों टॉपिक हो चुके कंप्लीट, tsunami, earthquake और VOLCANISM। इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस है, उन क्वेश्चंस को हम यहां पर लगाते हैं। First question, which one of the following earthquake waves is first recorded on seismograph? Seismograph में सबसे पहले कौन सी वेव रिकॉर्ड की जाती है? तो सिस्मोग्राफ में सबसे पहले प्राइमरी वेव रिकॉर्ड की जाती है। दूसरा question, the intensity of earthquake is measured on Mercalli scale. इस स्केल के ऊपर earthquake की इंटेंसिटी मेजर की जाती है। तो अभी आपको बताना है कि ऐसी कौन सी स्केल है जिसके ऊपर earthquake की मैग्नीट्यूड मेजर किया जाता है। यहां पर तो हमने earthquake की इंटेंसिटी मेजर की, अब आपको वो स्केल का नाम बताना है जिसके ऊपर earthquake का मैग्नीट्यूड मेजर किया जाता है। Next, the type of plate boundary interaction along the Himalaya is known as. Himalaya जो वर्ल्ड की हाईएस्ट माउंटेन रेंज है, वो किस टाइप के कोलिजन के कारण बना हुआ है? क्या वो कॉन्टिनेंटल कॉन्टिनेंटल कोलिजन है, क्या वो ओशनिक ओशनिक कोलिजन है, या फिर क्या वो ओशनिक कॉन्टिनेंटल कोलिजन है? इसका आंसर आपको कमेंट करके देना है। Next, a large dome inside the volcano is known as. जो वोल्केनो होती है उस वोल्केनो के अंदर एक लार्ज डोम होता है, उस लार्ज डोम को हम क्या बोलते हैं? जो थोड़ी देर पहले हमने पढ़ा, लेकोलिथ, लोपोलिथ, डाइक और बेथोलिथ, इनमें से क्या है? इसका आंसर आपको कमेंट करके बताना है क्योंकि हमने आज ही पढ़ा है। Next, the maximum depth of lithosphere is found in. जो लिथोस्फीयर होता है, लिथोस्फीयर मतलब the part of crust and upper part of mantle. Crust और मेंटल का ऊपरी भाग को मिलाकर जो पॉइंट बनता है उसे हम लिथोस्फीयर बोलते हैं। जो पार्ट बनता है उसे हम लिथोस्फीयर बोलते हैं। तो लिथोस्फीयर की डेप्थ सबसे ज्यादा कहां है? मैंने एक बताया था deepest point of the world, जिसका आंसर आप सभी लोगों ने किया था। कई लोगों ने कमेंट के अंदर इच्छा जताई थी कि उनको उस पॉइंट के अंदर जाना है, तो उस पॉइंट का नाम बताना है कि क्या हो।
पैसिफिक ओशन में है, साइबेरियन प्लेन में है, प्लेन में है, पेटागोनियन डेजर्ट में है या फिर हिमालय के ऊपर है। तो डेप्थ बतानी हमें लिथोस्फीयर की। NDA के exam के अंदर 2020 में ये क्वेश्चन पूछा हुआ है। Next question, which instrument is used to study the earthquake waves? Earthquake की जो वेव्स हैं उन earthquake वेव्स को कौन से इंस्ट्रूमेंट से स्टडी किया जाता है? इस बारे में हमने अभी बात की थी, एक पेंडुलम देखा था, ईसीजी वेव्स देखी थी, वही यहां पर आपको बताना वो कौन सा इंस्ट्रूमेंट था। नेक्स्ट, विच वोल्केनो या फिर which mountain is known as light house of Mediterranean Sea? Mediterranean Sea का लाइट हाउस किसे कहा जाता है? Mount Fuji, Mount Kilimanjaro, Mount Stromboli या फिर कोह सुल्तान? किसे मेडिटेरेनियन सी का लाइट हाउस कहा जाता है? आपको आंसर करना है कमेंट सेक्शन के अंदर। नेक्स्ट, मिड ओशनिक रिज जो होता है वो किस बाउंड्री पर बनता है? डाइवर्जेंट बाउंड्री पर, कॉन्वर्जेंट बाउंड्री के ऊपर, ट्रांसफॉर्म बाउंड्री के ऊपर या फिर तीनों में से नहीं? जो मिड ओशनिक रिज होता है, जो समुद्र के अंदर होता है, वो कौन सी बाउंड्री के ऊपर बनता है? आपको इसका आंसर करना है। इसी के साथ साथ हम आज का हमारा प्रेजेंटेशन कंप्लीट करते हैं। हमने आज यहाँ पर तीन बड़े टॉपिक को कंप्लीट किए एक शॉर्ट के अंदर। आपको पूरा लेक्चर देखना, आप आखिरी तक earthquake के बारे में जानोगे, volcanism के बारे में जानोगे, tsunami के बारे में बारे में जानोगे। हमने इन सभी चीजों के बारे में यहाँ पर डिस्कस किया। तो बच्चों आज के लिए बस सिर्फ इतना ही, बाकी की बातें हम अगले लेक्चर में करेंगे। तब तक के लिए जय हिंद।